अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब? अल्हम्दुलिल्लाह जी, I am good. आप लोगों में जितने लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, कोशिश करें कि मैंने असाइनमेंट के लिए एक पोस्ट की हुई है, कोशिश करें अपने असाइनमेंट्स, अपने स्टोर का यू आर एल और पासवर्ड उसके कमेंट सेक्शन में जाके पोस्ट कर दें। आप लोग बानवे लोग इस टाइम ऑनलाइन हैं, बट असाइनमेंट सिर्फ सत्रह लोगों ने पोस्ट की हुई है, सोलह या सत्रह लोगों ने की हुई है। कल वाला लेक्चर अपलोड करवा दें, कल के नोट्स भी किसी ने शेयर नहीं किया है। मिस अरुणा अतर, मैंने आपको रिप्लाई कर दिया था कि I will try कि मैं उसको अवेलेबल करवा दूँ। टेन आवर्स टाइम एक्सटेंड नहीं होगा मिस, ऑलरेडी दो दिन मैंने एक्सटेंड कर दिया था, दो दिन दो दिन आ, मैंने ऑलरेडी एक्सटेंड कर दिए थे आप लोगों के, बल्कि तीन दिन एक्सटेंड हो गए हैं। मंडे को सबमिट करवानी थी, मंडे को भी नहीं करवाई, ट्यूसडे भी गुजर गया, वेंसडे भी गुजर गया है, तो टेन आवर्स टाइम एक्सटेंड नहीं होगा। Assignment was not that long कि आपको इतने दिन लगे करने में, it was very short assignment, थोड़ा सी चीज़ें थी उसमें, दो चार चीज़ें थी। और जो कल मैंने आपको चैट का फंक्शन कहा था, चैट का फंक्शन एम्बेड करना was like just five minute task, no it's not complicated. तो जिन लोगों ने कर ली है वो वहाँ पे सबमिट करवा दें, अपना लिंक पोस्ट कर दें। नहीं जी, असाइनमेंट का टाइम एक्सटेंड नहीं होगा किसी भी सूरत। मोहम्मद आतिफ, जिन अगर आप लोग इतने दिनों में भी नहीं कर सके तो ये एक दिन एक्सटेंड करना, दो दिन एक्सटेंड करना is something जो कि कुछ इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर अगर आप लोगों ने इतने दिनों में नहीं की तो अब दस एक घंटे में या दो घंटे में नहीं कर सकते आप लोग। जिन लोगों ने असाइनमेंट कर ली है वेरी गुड, जिन्होंने नहीं की वेरी गुड। मैं वही कह रहा हूँ दिल, जिन्होंने कर दिया है वेरी गुड, जिन्होंने नहीं की है वेरी गुड। मैंने चैट वाला फंक्शन एम्बेड नहीं किया, बाकी कर ली। ठीक है तला कैसा, कोई मसला नहीं है, no issues at all, at least effort तो किया आपने, तो it doesn't matter. मुझे लगा कि मुझसे ज़्यादा बिजी कोई भी नहीं होगा, कोई इशू नहीं है। चैट का फंक्शन जिन्होंने नहीं एम्बेड किया, नो इश्यूज एट ऑल। चलें, ये तो बहुत अच्छी बात है। चलें मरियम, अल्लाह आपको सेहत दे, मैं ये कह सकता हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। My assignment was submitted two days back. मैंने दो दिन पहले सबमिट का कहा नहीं था फरासत अली। अभी मैंने एक ग्रुप में एक पोस्ट की हुई है, उसमें आपने जाके अब कमेंट सेक्शन में जाके आपने असाइनमेंट का लिंक, यानी उसका अपने स्टोर का यू आर एल और पासवर्ड पोस्ट करना है। चलें, आ, मैंने पहले कोई पोस्ट नहीं की फरासत अली। आप आप पता क्या हुआ फरासत अली, आप ना, चलें खैर रहने दो, क्यों मैं वो हुआ ये था कि, चलें बता ही देता हूँ। हुआ ये था कि मैंने प्रीवियस ग्रुप जो था मेरा एक, मैंने उसमें गलत गलती से उसमें उसमें लिंक पोस्ट कर दिया था, यानी उसमें मैंने पोस्टिंग कर दी थी कि असाइनमेंट सबमिट करवाएं। तो वहाँ पे लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो गए, सर कौन सी असाइनमेंट, कौन सी असाइनमेंट। तो मुझे रियलाइज़ हुआ, पहले मुझे गुस्सा आया, मैंने कहा यार ये इस ग्रुप में ऐसे लोग भी हैं जिसको पता ही नहीं है कि असाइनमेंट कौन सी दी हुई है। फिर जब मैंने गौर से देखा तो मुझे याद आया, पता चला कि मैंने प्रीवियस ग्रुप में पोस्ट कर दी है। फिर वहाँ से मैंने डिलीट की and then I posted in your group. मैंने ट्राई की चैट का फंक्शन एम्बेड करने की, टॉक टू को अकाउंट के साथ कनेक्ट किया, फिर स्टोर में जाके चैट विजिट कहाँ से मिलेगा। सारा नसीम, आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ेगी टॉक टू अपने शॉपिफाई स्टोर, शॉपिफाई में। ज़रूरी नहीं है ज़ीशान रशीद, जिस चीज़ की ज़रूरत है वो ऐड करें, जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है वो ना ऐड करें। फिर उसके बाद उसमें अपना अकाउंट भी लॉगिन करना है, इंस्टॉल करने के बाद लॉगिन भी करना है। अच्छा जी चलें, खैर पहला जो पहला स्टोर, जो पहली असाइनमेंट में चेक करने लगा हूँ, अरसलान अली। मैं रैंडमली लोगों के असाइनमेंट चेक करूँगा यहाँ पे, ऐसा नहीं होगा प्लीज़ ये मत कहिएगा सर मेरी कर दें, मेरी कर दें, मेरी कर दें। मैं रैंडमली यहाँ से लोगों को चूज़ करूँगा और फिर उनके असाइनमेंट्स हम चेक कर लें, क्योंकि आप लोगों की क्लास में बहुत सारे लोग हैं, बहुत लोग हैं, तो सबकी असाइनमेंट चेक नहीं हो सकेगी। देखा सबने कहा, सबने इसमें मैं, मैंने बहुत मेहनत की है, बहुत मेहनत की है। चलें हम एक और काम करते हैं, वो आप मिस्टेक सबकी रैंडमली एक जैसी होंगी, सबकी सबकी मिस्टेक्स एक जैसी ही होंगी, देखना आप लोग मेनली सब ने एक जैसी मिस्टेक्स की होंगी। चलें पहली असाइनमेंट जो चेक करूंगा मैं वो चेक करता हूँ अरसलान अली। अच्छा जी, अरसलान अली ने जो स्टोर बनाया है, अब देखें ये आपकी चॉइस होती है, यस आप लोगों की चॉइस होती है कि आप लोग हेडर जो रखेंगे, जो आपका ये जो हेडर आपको नज़र आ रहा है, ये जो आपको स्लाइडर नज़र आ रहा है, ये फुल आपने स्क्रीन का रखना है या आपने हाफ स्क्रीन का रखना है। मेरी जो नॉर्मली जो मैं सजेस्ट करता हूँ, मैं सजेस्ट ये करता हूँ हमेशा यूज़र्स लोगों को, जो मेरी अपनी परसेप्शन, जो मेरी अपनी रिसर्च कहती है, वो ये कहती है कि हाफ स्क्रीन पे आपका स्लाइडर और हाफ स्क्रीन पे आपके वो वो आपकी प्रोडक्ट्स जो कि कस्टमर को एंगेज कर सके, जो कि कस्टमर को मजबूर कर दे आपके स्टोर पे रहने के लिए, वो होनी चाहिए। But this is also good, ये ये भी अच्छा कॉन्सेप्ट है। एक चीज़ वो प्रीमियम थीम यूज़ किया होगा विदाउट, उसमें कोई मसला नहीं है ज़ीशान रियाज। अब देखें दूसरी चीज़ ये है कि आपका जो स्लाइडर है ना, ये जो उन्होंने स्लाइडर ऐड किया हुआ है, ये मैनुअली करना पड़ता है, इसको मूव करवाना पड़ता है, यानी कि इसको स्लाइड को ट्रांजिशन मैनुअल करवाना पड़ता है। अगर आप नेक्स्ट स्लाइड देखनी तो आपको खुद मैनुअल करना पड़ेगा। इसको जब भी आप स्लाइडर ऐड करें तो उस कोशिश क्या करें कि इमेज को ऑटो स्लाइड रखें, ताकि यूज़र को एक नए पर्सपेक्टिव नज़र आना नज़र आते रहें चीज़ों के। अगर आपने फुल स्क्रीन स्लाइडर रखना हो तो उसको फुल स्क्रीन रखना हो या हाफ स्क्रीन रखना हो या पाँच सौ पिक्सल का रखना हो, कोशिश किया करें स्लाइडिंग इमेज को ऑटो स्लाइड रखें, ठीक है। दूसरी चीज़, लोग नॉर्मली गलती ये करते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं आया हूँ तो यहाँ पर मुझे एक एक ले मैन बंदा जब आएगा, जो जो कस्टमर आएगा जिसको इतना आइडिया नहीं है चीज़ों का, जब वो यहाँ पर आएगा तो उसको मेन्यू ढूंढने में इशू होगा कि मेन्यू किधर है। कोशिश क्या करें, ये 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 जो मेन्यू होता है ना नॉर्मली, ये आपका मेन्यू होता है मोबाइल मेन्यू, इस मोबाइल स्क्रीन्स पे ज़्यादातर यूज़ होता है, बट आजकल लोग डेस्कटॉप पे भी यूज़ कर रहे हैं, बट मैं इसको इतना ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली नहीं समझता। सैंडविच मेन्यू को सैंडविच मेन्यू कह लें आप इसको, मैं इसको यूज़र फ्रेंडली नहीं समझता। कोशिश क्या करें, मेन्यू आपका जो मेन्यू है हेडर में ही आए टॉप पे, कंप्लीट मेन्यू, आपकी सारी प्रोडक्ट्स आती रहें। जब देखें, एक होता है यूज़र का ट्रैवल टाइम। ट्रैवल टाइम का मतलब ये होता है कि जब आप यूज़र को जितनी मुश्किल होगी ना चीज़ें ढूंढने में आपकी वेबसाइट पे, उतना ही ज़्यादा चांसेस होंगे यूज़र आपकी वेबसाइट से चला जाएगा जल्दी, तो उसको वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही होगी, यूज़र को वो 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 इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही होगी जो उसको चाहिए। तो कोशिश क्या करें आपका मेन्यू टॉप हेडर में क्लियर नज़र आए, बिल्कुल क्लियर नज़र आए, ताकि यूज़र को मसला ना हो। बाकी मेन्यू की बात करें, इन्होंने मेन्यू सब मेन्यू सारे क्रिएट किए हैं। अगर आप इसको मोबाइल डिवाइस पे चेक करेंगे ना, मैं एक सेकेंड, अगर मैं इसको मोबाइल डिवाइस पे चेक करता हूँ, हाँ ठीक है, ठीक है, तो एक तो ये चीज़ हो गई। बाकी अब देखें होम पेज का जो उन्होंने पैटर्न बनाया है, उन्होंने कलेक्शन लिस्ट ऐड की है, ऊपर दो बॉक्सेस ऐड किए हैं, नीचे तीन ऐड किए हैं, ठीक है। उसके अलावा बेडरूम फर्नीचर, उन्होंने फिर कैटेगरीज अपनी ऐड की हैं, डिस्काउंटेड प्रोडक्ट्स ऐड किए हैं कि किन किन प्रोडक्ट्स पे डिस्काउंट है तो उन्होंने ऐड कर दी है, वीडियो ऐड की है उन्होंने, और अपनी फीचर्ड प्रोडक्ट ऐड की है, ठीक है, फीचर्ड प्रोडक्ट ऐड की। नीचे उनका फुटर आ गया, फुटर में जिस फुटर में जो पेजेस भी हों होने चाहिए वो पेजेस हैं, और बाकी सोशल लिंक्स हैं आपके। वेरी गुड, ठीक है, अच्छी कोशिश है। पेज आपका बड़ा क्लीन लग रहा है। अगर मैं कैटेगरीज में जाता हूँ तो आपने कैटेगरीज में प्रोडक्ट्स ऐड किए हैं। अब यहाँ पर देखें, आपको फिर यहाँ पे अंदाज़ा होगा, यहाँ पर आपको यहाँ पे क्या मिस्टेक है, इमेज साइजिंग का इशू है। देखें एक तो एक तो इमेज इन्होंने एक तो इमेज इन्होंने ऐड किए हुए हैं, जे पैग इमेजेस ऐड किए हैं, ठीक है, और दूसरा इमेज साइजिंग का इशू है, और तीसरा ये कि इमेज क्वालिटी इस इमेज की ख़राब है, इस इमेज की अच्छी है, और इमेज का साइज़ भी डिफरेंट हो सकता है।
इमेज का साइज़ भी डिफरेंट है, ठीक है। इस, इस इसकी ज़रा ये जो इमेज ये वाला बेड वाला इमेज जो है इसकी हाइट कम है, इसकी हाइट ज़्यादा रखी है ना, तो डिफरेंट साइजेस के हैं। पहली चीज़ ये कि इन्होंने जे पैग इमेजेस यूज़ किए हैं जिसकी वजह से ये बैकग्राउंड आपको नज़र आ रहा है वाइट। दूसरा इमेज साइजेस डिफरेंट हैं। तीसरा ये है कि इमेज क्वालिटी इशू कर रही है। तो कोशिश क्या करें कि इमेजेस आप लोग अच्छी क्वालिटी के इमेजेस अपलोड किया करें। अच्छी क्वालिटी का मतलब ये नहीं है कि साइज़ बड़ा हो, साइज़ मतलब एम बीज़ में, वो नहीं। अच्छी क्वालिटी का मतलब है कि इमेज क्वालिटी रीजनेबल हो, ताकि यूज़र को ये ना लगे यार ये बड़ा वेबसाइट ही बड़ी इसकी वो है अनप्रोफेशनल है। यहाँ पर देखें जेपैग का इशू, जेपैग का इशू नहीं होता, मैं इशू की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखें ये जेपैग इमेज अपलोड हुआ हुआ है ना जेपैग, तो ये बैकग्राउंड पीछे वाइट नज़र आ रहा है, वाइट, हालांकि बैकग्राउंड जो असल बैकग्राउंड है इमेज का वो थोड़ा सा ग्रेइश है, तो ठीक है चल जाता है। लेकिन अगर इमेज का साइज़ ठीक, जैसे यहाँ पे देखें इमेज का साइज़ तकरीबन सेम है, ठीक है, तो यहाँ पे एक अच्छी लुक आ रही है, एक अच्छा कंट्रास्ट बन रहा है। बट जहाँ पे इमेज का साइज़ सेम नहीं होगा वहाँ पे प्रॉब्लम होगा आपको। अगर प्रोडक्ट हम ओपन करते हैं तो इन्होंने प्रोडक्ट में प्रोडक्ट का title, add to cart, buy now और बाकी सारी चीज़ें इन्होंने ऐड की हैं। ठीक है, एक अच्छी कोशिश है अरसलान की और अच्छी प्रोफेशनल वेबसाइट लग रही है। अगर आप लोग ऐसी वेबसाइट्स बना सकते हैं तो आप लोग क्लाइंट्स को सर्विसेज दे सकते हैं अपना ecommerce स्टोर बना के देने की, ड्रॉप शिपिंग स्टोर बना के देने की, पी ओ डी स्टोर बना के देने की, तो आप लोग ये सर्विसेज क्लाइंट्स को दे सकते हैं। Very good. दूसरा स्टोर मैंने चेक करना है साइमा शरीफ का। साइमा शरीफ ने मुझे कल भी कहा था कि मेरा स्टोर मैंने बहुत अच्छा बनाया, देखते हैं कि इन्होंने कैसा स्टोर बनाया हुआ है। और समीना शरीफ, सॉरी, आपके स्टोर का पासवर्ड आपने नहीं पोस्ट किया हुआ, चले मैं इसको स्किप करता हूँ। एक ही पोस्ट में करना था, कमेंट में क्यों किया हुआ है? अच्छा जी, आपने टोटल ग्रीनिश लुक दी हुई है अपने स्टोर, अपने एक पेट स्टोर बनाया हुआ, बट पहला ही इमेज देखें, अगर मैं पहले इमेज पे आता हूँ, स्लाइडर के पहले इमेज पे इमेज क्वालिटी बहुत लो है, स्लाइडर की इमेज की वो क्वालिटी बहुत लो है। दूसरे दूसरे इमेज की क्वालिटी कुछ बेहतर है, बट कंट्रास्ट ऐसा है कि जो आपका ऊपर आपने टेक्स्ट लिखा हुआ है वो कलर इस तरह का है कि वो पढ़ा नहीं जा रहा। I am sure आप भी इससे एग्री करेंगे। तीसरी देखें, यहाँ पे image quality again not good, ठीक है। हाँ, आपकी थीम चॉइस, आपने थीम बड़ा अच्छा चूज़ किया हुआ है, थीम बड़ा अच्छा चूज़ किया हुआ है, कलर कुछ अच्छा है, कलर स्कीम अच्छी मैच कर रही है, बट क्या है कि जो स्लाइडर का पहला ही इम्पैक्ट है ना वो अच्छा नहीं है स्लाइडर का। अच्छा, अगर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करूँ आपने यहाँ पर एक एलिमेंट ऐड किया है कि एक साइड पे इमेज, एक साइड पे टेक्स्ट है। आपने यहाँ पे इमेज क्वालिटी का ख्याल नहीं रखा कि इमेज क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। नीचे आते हैं तो आपने अपने हाई सेलिंग, हाई सेलिंग नहीं होता, टॉप सेलिंग कलेक्शंस होता है हमेशा। वर्ड जो जब भी आप टेक्स्ट लिखें ना तो कोशिश किया करें वो टेक्स्ट लिखें जो थोड़े से इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स। अब हाई हाई और टॉप दो अलग वर्ड्स हैं, दोनों का यूजेज अलग है। हम नॉर्मली क्या करते हैं कि जैसे मैं कहता हूँ I am making a tea या I am making a cup of tea और I am I am stitching a cup of tea और I am creating a cup of tea, I am building a building a cup of tea. अगर आप उसको उर्दू में लिखने की कोशिश करेंगे ना तो इनके मीनिंग सेम आएंगे। I am stitching, I am creating, I am building, but क्या है कि बिल्डिंग, क्रिएटिंग, स्टिचिंग के यूजेज डिफरेंट हैं। तो कोशिश क्या करें यहाँ पे वो वर्ड्स यूज़ किया करें जो कि आपके इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स चल रहे हैं। High is something else, high हमेशा हाइट के लिए यूज़ होता है। टॉप सेलिंग प्रोडक्ट्स, यहाँ पे आपकी इमेज क्वालिटी बेहतर है, वेरी गुड। नीचे आते हैं, blessed Friday twenty five percent off, आपने सेल ऐड की है, आपने ब्लॉग पोस्ट भी ऐड की है, वेरी गुड। ब्लॉग पोस्ट भी आपने ऐड की है, वेरी गुड। नीचे आपने साइन अप का सेक्शन ऐड किया है। क्या ये साइन अप का पोर्शन एक्टिव है या वो नहीं है? अच्छा, एक और चीज़ का ख्याल रखा करें, मैं आपको एक और चीज़ समझा देता हूँ। देखिए, आपने जब पूरा पेज बनाया हुआ है ना, पूरा पेज बनाया हुआ है, तो पूरे पेज में कुछ एलिमेंट्स जो होते हैं उसकी जो उसका जो साइज़ है ना वो एंड टू एंड होना चाहिए। एंड टू एंड का मतलब ये कि स्क्रीन यहाँ पे ब्लैंक स्पेसेस ना हो। जैसे स्लाइडर है, कोशिश किया करें कि स्लाइडर आपका एंड टू एंड हो, इमेजेस उसका जो साइज़ है वो पूरी स्क्रीन कवर कर रहा हो, ठीक है। इसी तरह से जब आप आते हैं नीचे, ये जो आपका ये सेक्शन है, ये सेक्शन भी एंड टू एंड होना चाहिए, ठीक है, एंड टू एंड होना चाहिए ताकि आपकी वेबसाइट में एक अच्छी लुक आए। अब पूरा वेबसाइट ये इस तरह फीलिंग आएगी कि पूरी एक ब्लॉक टाइप चीज़ बनी हुई है और आपने जिसे कहते हैं ना एस्थेटिक्स, उसका उसका ख्याल नहीं रखा हुआ, तो इसको एंड टू एंड होना चाहिए। ये आपकी सेटिंग में जाके हो जाएगा, आमना भाई सेटिंग में होगा, ये इस, इस सेक्शन की सेटिंग में होगा कहीं। एंड टू एंड क्या करें। नीचे आते हैं, आपने एक बहुत बड़ा वीडियो ऐड की हुई है। इतनी बड़ी वीडियो ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती नॉर्मली। कोशिश किया करें कि जब भी आप वीडियो ऐड करें तो एक साइड है वीडियो ऐड कर दें और दूसरी साइड पर टेक्स्ट ऐड कर दें, ठीक है। एक साइड है वीडियो ऐड ऐड करें और दूसरी साइड पर टेक्स्ट ऐड कर दें।
समझ आई इस चीज़ की? क्योंकि इतना बड़ा इमेज ऐड करने का, अच्छा इतना बड़ा इमेज ऐड करने का आ, मतलब ये है कि पेज एंड he नहीं होना, पेज पेज बहुत लंबा हो जाएगा। कोशिश क्या करें <coughs> कोशिश क्या करें कि इमेजेस जो वीडियोस ऐड करें ज़रा छोटी साइज़ की ऐड करें ताकि पेज ज़रा छोटा लगे, बड़ा पेज ना हो। अब देखें जब इतना लंबा पेज होता है ना तो यूज़र वैसे ही मुश्किल हो जाती है यूज़र के लिए। वजाहत हुसैन शाह, मुझे आपका कमेंट समझ नहीं आया, एक्सप्लेन करें उसको। नीचे आते हैं, देखें आपने ये इमेज ऐड किया हुआ, अगेन इमेज क्वालिटी का इशू है, ठीक है, इमेज क्वालिटी इंप्रूव होने वाली है। आपने ऐड किए हैं, मैं यहाँ पे देखें जो सोशल आइकॉन्स आपने ऐड किए हैं as a as a one image add किए हैं। होता है सबा मुनीर, मैं बताऊंगा आपको। यहाँ पे देखें ये आपने as a one image add किया हुआ है, यानी एक इमेज पे आपने मल्टीपल मल्टीपल लोगोज ऐड किए हैं, अगेन आपने उसको अपलोड कर दिया। देखें आपको मैं यही चीज़ कल भी समझा रहा था कि जब भी आप लोग इमेज अपलोड करें तो कोशिश किया करें कि वो आपके स्क्रीन साइज़ के डायमेंशन का हो। अगर स्क्रीन साइज़ के डायमेंशन का नहीं होगा उसका साइज़ ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाएगा, ब्लर हो जाएंगी चीज़ें। अगर मैं इस इमेज को देखूँ, इस इमेज को हम सेव करते हैं और देखते हैं कि इसका साइज़ कितना है। वजाहत कोई बात नहीं, कोई इशू नहीं है, इस, इस, इससे इससे परेशान नहीं होते यार। सारे हम हम सारे एज ए टीम वर्क कर रहे हैं, हमने सब ने इकट्ठे मिलकर लर्निंग करनी है। एक दूसरे की मिस्टेक्स को पॉइंट आउट नहीं करेंगे तो फिर मैं मैं बहुत सारी चीज़ें शायद मिस कर जाऊं, क्योंकि आप लोग ऑडियंस से नोटिस कर लें, आप भी पार्टिसिपेट करें इसमें। अच्छा, अगर मैं इस इमेज का साइज़ देखूं, इमेज का साइज़, इमेज कहाँ सेव हो गया है, ये डाउनलोड नहीं हुआ। आपने इमेज का साइज़ रखा हुआ है nine hundred by two zero four eight pixels, नहीं है डाउनलोड में नहीं आ रहा यार। Nine hundred by two zero four eight pixels रखा हुआ आपने इमेज का साइज़, ठीक है। तो इमेज का साइज़ परफेक्ट नहीं है, इस वजह से इमेज की क्वालिटी ख़राब हो रही है। यहाँ पे देखें our supporters, our supporters की फ़ोटो इस तरह नहीं लगती। आ, समीना, कभी भी ऐसे फ़ोटो नहीं लगानी, ये देखें बुरा इम्पैक्ट पड़ा पड़ेगा। अगर आपने टेस्टिमोनियल्स ऐड करने हैं, टेस्टिमोनियल्स एक प्रॉपरली ऐड करें। Support a family business, donating, अच्छा इन्होंने इन लोगों ने डोनेट किया हुआ है, तो कोशिश करें कि इसके साइज़ को हमेशा थोड़ा सा सेट रखें। आपके स्टोर में मेन इशू पता है कि आपके स्टोर की कलर स्कीम बहुत अच्छी है, थीम की चॉइस बहुत अच्छी है आपने की हुई है, ग्रीनिश लुक अच्छी अच्छी लुक दे रही है, आपका फ़ॉन्ट स्टाइल भी अच्छा है, यानी एक पेट स्टोर के हिसाब से बड़ा अच्छा है। बट क्या है कि क्वालिटी थोड़ा सा इशू कर रही है, इमेजेस की क्वालिटी, स्ट्रक्चर थोड़ा सा लैक कर रहा है। लैक किस तरह कर रहा है देखें, जैसे मैंने आपको ये बताया कि ये एज टू एज होना चाहिए, आ, नीचे ये भी एज टू एज होना चाहिए, ये सेक्शन भी एज टू एज होना चाहिए। वीडियो आपकी थोड़ी सी बहुत बहुत बड़ी ऐड की हुई है। अगर आप इस चीज़ को इम्प्रूव कर लेती हैं तो आपकी वेबसाइट बहुत अच्छी लुक दे सकती है। यहाँ पे बजाय आप ये ऐड करने के टेस्टिमोनियल्स ऐड कर दें लोगों के टेस्ट, और ये भी आपने जो इमेजेस ऐड की हैं, कोई किसी क्वालिटी का, कोई किसी क्वालिटी का, कोई किसी क्वालिटी का। अगर आपने एक डमी स्टोर बनाना हो ना तो यहाँ पे डमी लोगों की फ़ोटो ऐड कर दिया करें। डमी मतलब जो आपका एक्चुअल डमीज मिल जाती हैं गूगल से। बाकी स्टोर आपका ठीक है, चॉइस अच्छी है। अगर प्रोडक्ट्स की चेक करता हूँ मैं, यहाँ पर देखें अच्छी लुक आ रही है प्रोडक्ट की। आपने इमेजेस, मल्टीपल इमेजेस ऐड की हुई हैं, साइज और बाकी सारी चीज़, साइज चार्ट भी आपने बनाया हुआ है, वेरी गुड। बाकी आपने इमेजेस वगैरह जो है प्रोडक्ट्स अच्छी ऐड की हुई हैं और बाकी चीज़ें जो हैं थोड़ी सी इंप्रूव होने वाली हैं। Overall very good, keep it up, very good. अच्छा जी, उसके बाद रैंडमली स्टोर आता है राय सकलैन। सकलैन साहब हैं इधर? सकलैन क्लास में हैं? अगर नहीं है तो इनका स्टोर चेक नहीं होगा। नहीं है, ओके, अच्छा है, ओके। अच्छा जी, स्टोर की बात करते हैं। अच्छा जी, पहला अगर स्टोर चेक करते हैं तो आपने अनाउंसमेंट बार ऐड ऐड की हुई है। अनाउंसमेंट बार पे लिंक नहीं ऐड किया हुआ। अब मैं अब मैंने चेक करना है कि किन आइटम्स पे सेल है, ना ही मुझे ये आइडिया हो रहा है। ठीक है, enjoy ten percent sale, percent की जगह परसेंटेज का साइन आता तो वो अच्छा रहता। ठीक है, परसेंट का साइन आता अच्छा रहता। दूसरा, इसको लिंक किया होता ना आपने किसी प्रोडक्ट कैटेगरी के साथ या सारी प्रोडक्ट कैटेगरी से, तो ये अच्छा हो जाता कि क्लिक करता और मैं उसको चला जाता। अगर मैं नेक्स्ट सेकंड पेज पे जाता हूँ, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे उन्होंने वो हाइड किया हुआ है कि पहले पेज होम पेज पे आ रही है और दूसरे पेज पे हाइड हो रही है। अच्छा, यहाँ पे देखिए इमेज क्वालिटी, इमेज क्वालिटी बेहतर है, बट इसमें इशू क्या आ रहा है, इसमें इशू क्या है, इमेज कट ऑफ हो रहा है। देखिए यहाँ पे अगर तो इस इमेज है ही इतना फिर तो ठीक है, साइज़ का इशू है, हाइट का इशू है, तो इमेज इमेज हाइट का यहाँ पर इशू आ रहा है, हाइट का इशू है, ठीक है। और दूसरा, अगर आपने यहाँ पर ऐड करना है quick and hassle free shopping, बजाय आप इसको ऐड करने, मेरा ख्याल है आपने पता क्या किया, आपने सिर्फ ये इमेज उठाया और यहाँ पर लगा दिया। मेरा ख्याल है कि यहाँ पर इस टेक्स्ट की ज़रूरत नहीं थी। जिस अब देखें मुझे स्क्रॉल करके भी नीचे आना आना पड़ रहा है काफ़ी, तब जाके इमेज ख़त्म हो रहा है। अच्छा, नीचे आते हैं इमेजेस, इमेजेस के साइज़ ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ जो लोग नॉर्मली करते हैं, मैं आ, मैं इस चीज़ इस चीज़ को मैं बहुत इंपॉर्टेंस देता हूँ, बहुत सारे लोग इंपॉर्टेंस नहीं भी देते। बात यह है कि जब आप प्रोडक्ट के नेम लिखा करें ना, तो अपना एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ करेक्टर्स लिख लें कि आपके मिनी जो नंबर ऑफ करेक्टर्स इतने होने चाहिए हर लाइन के। उसका आपको फ़ायदा ये होगा, ये देखें ये आपका सेल का बटन नीचे आ गया, ये सेल का बटन ऊपर है, ये भी ऊपर है, ये भी ऊपर है, इससे अलाइनमेंट ख़राब हो रही है इमेज की, इस पूरे सेक्शन की।
जब भी आप कोशिश करें, मैं मैं आप लोगों को सजेशन दे रहा हूँ जो नॉर्मली मैं भी ऐड करता हूँ हमेशा, कि जब भी आप प्रोडक्ट का नाम लिखें तो स्पेसिफिक नंबर ऑफ कैरेक्टर्स आप लिख तो अपने माइंड में रख लें कि आपने स्पेसिफिक नंबर ऑफ कैरेक्टर्स से ज़्यादा नहीं जाना। जब आप ज़्यादा जाएंगे तो फिर ये ये होगा कि कुछ टेक्स्ट नीचे आ जाएगा, कोई ऊपर चला जाएगा, कोई नीचे आ जाएगा, कोई ऊपर चला जाएगा। इसको एक चीज़ ध्यान में रख लें। दूसरा, अगर ये इस तरह का सिचुएशन आ रही हो ना कि आपके करेक्टर्स नीचे जा रहे हो, तो ये जो ब्लॉक है इसको छोटा कर दें। इसको आप यहाँ पे चार इमेजेस शो करवा रहे हैं, चार प्रोडक्ट शो करवा रहे हैं, तीन शो करवा लें। उससे ये होगा कि स्पेस ज़्यादा मिल जाएगी और सारा एक लाइन में सेट हो जाएगा टेक्स्ट। दोनों ऑप्शन है। अगर व्यू ऑल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखें, आप आपको यहीं से अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने वहाँ पे चार प्रोडक्ट्स चारों के चारों शो करवाई हुई थी, अलाइनमेंट में डिफरेंस आ रहा था। बट अगर यहाँ पे देखें आपने तीन शो करवाई हुई हैं, यहाँ पे अलाइनमेंट में डिफरेंस नहीं आ रहा कोई भी। ठीक है, आपने ये इमेजेस ऐड किए हैं। नीचे आते हैं आपके ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स विद क्वालिटी, ये आपने अगेन स्लाइडर ऐड कर दिया। मेरा ख्याल है कि एक एक वेबसाइट पे दो स्लाइडर्स की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप ऐड करना चाहें स्टाइलिंग के लिए ऐड कर सकते हैं, बट मेरा ख्याल है इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। इसकी जगह आप अपनी प्रोडक्ट्स को ही मार्केट करें तो बेहतर रहेगा। अच्छा, नीचे आते हैं our services, welcome to our store, we deal in. अच्छा, नीचे आपने एक वो ऐड कर दिया, वीडियो ऐड कर दिया, टेस्टिमोनियल्स आपने ऐड कर दिए हैं। नीचे आपने फुटर ऐड किया, फुटर में आपके क्विक लिंक्स एडेड है। अच्छा, एक, एक और चीज़ देखें, आपको हेडर में कोई मिस्टेक नज़र आ रही है? वजाहत से पूछता हूँ, आप बाकी सब आप लोग चुप रहें। वजाहत मुझे ये बताओ कि इनके हेडर में क्या मिस्टेक है। वजाहत यहाँ पर है, वजाहत क्या मिस्टेक है इसमें हेडर में? मिस्टेक नहीं कह सकते, चलें सजेशन क्या लें, सजेशन क्या लें इसमें? नहीं, आपने नहीं बतानी, वजाहत सब बताएंगे। कैटलॉग नहीं होना चाहिए, ओके। और normally normally yes exactly exactly सही कह रहे हो बिल्कुल। नॉर्मली क्या होता है कि आपका जो हेडर होता है उसमें कैटलॉग कैटलॉग अगर आप ऐड करना चाहते हो तो उसको इसको यहाँ पे आप कह सकते हो ऑल कैटेगरीज या इस तरह कुछ ऐड कर सकते हो। कैटलॉग वर्ड इस तरह कोई खास नहीं है। दूसरा आपका कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट नॉर्मली आपका हेडर में नहीं होता ecommerce स्टोर्स में, वो आपका फुटर में होता है। आप जितने भी ecommerce स्टोर देखोगे आपको हेडर में सिर्फ और सिर्फ कैटेगरीज मिलेंगी, कैटेगरीज, प्रोडक्ट कैटेगरीज मिलेंगी। यहाँ पर आपका कलर में कलर ये कलर शलर नहीं मैं देख रहा यहाँ पे, मैं सिर्फ आपकी जो सिस्टमेटिक मिस्टेक्स हैं वो देख रहा हूँ। ठीक है। और दूसरा आपने जो यहाँ पे कैटेगरीज, सब कैटेगरीज आपने शायद नहीं क्रिएट की, इसलिए आपके मेन्यू में वो शो नहीं हो रही।
अच्छा, उसके बाद हम लोग आते हैं सबा मुनीर का, हम स्टोर चेक करते हैं। सबा मुनीर हैं क्लास में। लोगों का साइज़ कैसे बढ़ा सकते हैं? आपके हेडर में ही ऑप्शन होता है, आप लोगों की विड्थ को बढ़ा सकते हैं। अच्छा, पहली चीज़ आपने ठीक है, ओके, ब्लू कलर ऐड किया, इस पर लिंक भी आपने ऐड किया, वेरी गुड। दूसरा आपका इशू ये है कि आपका हेडर जो मेन्यू है वो टू लाइंस में जा रहा है, दो लाइंस में। कोशिश करें इसको एक ही लाइन में रखें, दो लाइंस अच्छी नहीं होती। एक, एक यानी एक इशूइंग थिंग है, एक इशू है, ये प्रॉब्लम आ जाएगी। आपका हेडर बहुत लेंथी नहीं होना चाहिए जो आपका मेन्यू है, ये दो लाइन में आया हुआ है, इसको एक लाइन में रखें। नीचे आते हैं, ये देखें हेडर है आपका, जो स्लाइडर है, इन्होंने सिर्फ एक इमेज ऐड किया हुआ है और उस पर बटन ऐड कर दिया है, वेरी गुड, चलें ठीक है, ये भी ये भी ठीक है। यहाँ फीचर कलेक्शन की ज़रूरत नहीं थी यहाँ पे, बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप। अच्छा, नीचे आते हैं, आपने इमेजेस ऐड किए हैं। अब यहाँ पे भी देखें वही इशू आ रहा है साइजिंग का, इमेज साइजिंग डिफरेंट है सारी, ये भी इमेज साइज डिफरेंट है, ये भी इमेज साइज डिफरेंट है, ये भी डिफरेंट और ये भी डिफरेंट है। यहाँ से आप लोगों का अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इमेज का साइज़ आपकी प्रोडक्ट को किस तरह से, आपके स्टोर की ओवरऑल लुक को कितना अच्छा और कितना बुरा बना सकता है। चाहे आप जितने मर्जी हाई क्वालिटी इमेजेस यूज़ कर लें, अगर साइज़ प्रॉपर नहीं है तो वो नहीं ठीक होगा, कभी भी नहीं आएगा सामने। यहाँ पे स्लाइडर की ज़रूरत नहीं थी। नीचे आते हैं, आपने कलेक्शन लिस्ट ऐड कर ली। कलेक्शन लिस्ट नहीं होना चाहिए, वर्ड वर्ड यहाँ पे कैटेगरीज होना चाहिए आपका, या फीचर्ड कैटेगरीज होना चाहिए, कोई ऐड कर लें कलेक्शन लिस्ट। जैसे आप लोगों को स्टार्टिंग कुछ डेज में कलेक्शन और कैटेगरीज में डिफरेंस समझ नहीं आया था ना, इसी तरह यहाँ भी यूज़र को समझ नहीं आएगा कलेक्शन क्या मतलब है कलेक्शन का। नीचे आपने अपनी एक फीचर्ड प्रोडक्ट ऐड की हुई है, टेस्टिमोनियल्स ऐड किए हैं आपने, और आपने वीडियो ऐड करके अपना फुटर ऐड कर दिया, ठीक है। ब्लूइश आपने ज्वेलरी ज्वेलरी में आ गए तो यहाँ पे साइजिंग का इशू है आपके आपके स्टोर में, में जो मेन इशू है वो साइजिंग का है। बाकी स्टोर का जो पैटर्न है वो आप लोग सीख जाओगे। जो मेन गलतियाँ आप लोगों की होंगी, जो मेन गलतियाँ आप लोग कर रहे हो वो ये कर रहे हो कि हेडर में आप बहुत सारे एलिमेंट्स ऐड कर रहे हो, आप प्रोडक्ट के इमेजेस के साइजेस इशू आप लोगों का आ रहा है, स्ट्रक्चर इशू आ रहा है। देखें जो मैं फुल फुल स्क्रीन की बात कर रहा था ना, edge to edge, edge to edge, ये देखें एज टू एज, इसको एज टू एज कहते हैं, ये पूरी स्क्रीन पे आ रहा है, इसको एज टू एज कहा जाता है।
वो कोई बात नहीं। आ, सोहेल कयूम, ये जो तरतीब देना, आप मेन्यूज़ को मेन्यू को एक अलाइन करना, मेन्यू को तरतीब जैसे कहते हैं ना, एक असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर जो भी आप रखना चाहते हो वो आप सीख जाओगे आहिस्ता आहिस्ता। मेन चीज़ जो है एस्थेटिक्स है कि आप वो सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो, एक स्ट्रक्चर बनाना सीख रहे हो कि नहीं सीख रहे हो। आप लोगों ने असाइनमेंट करते हुए बहुत सारी चीज़ें इग्नोर की हैं जो मैंने लिखी हुई थी उसमें, असाइनमेंट के मेन पॉइंट्स में लिखी हुई थी मैंने बहुत सारी चीज़ें, उसमें से आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें इग्नोर की हैं। पता चल रहा है क्या इग्नोर किया है या बताऊं मैं आप लोगों को? ब्लेस्ड फ्राइडे की डील आप लोगों ने मिस की हुई है, कुछ लोगों ने ऐड की हुई है, कुछ लोगों ने ऐड की हुई है, बट कुछ लोगों ने नहीं ऐड की हुई। मैंने आप लोगों को टेस्टिमोनियल का सेक्शन कहा हुआ था, टेस्टिमोनियल का सेक्शन कुछ लोगों ने ऐड किया हुआ, कुछ लोगों ने नहीं किया हुआ। ब्लैक फ्राइडे डिस्काउंट, अच्छा सबा मुनीर मुझे ये बताएं कि ब्लैक फ्राइडे का डिस्काउंट आपने कैसे लगाया, क्या स्टेप्स परफॉर्म किए थे अपने शॉपिफाई स्टोर में कि ये ब्लैक फ्राइडे की डील लग गई? थीम सेक्शन में ऐड किया, बट मैं पूछ मैं ये पूछ रहा हूँ क्या आपने क्या ऐसा पहले इसकी कलेक्शन क्रिएट की, कैसे ऐड किया ये ब्लैक ब्लेस्ड फ्राइडे की सेल? हाँ फातिमा, शायद आपने प्रैक्टिस नहीं की अभी तक अपने स्टोर की, या आपने स्टोर क्रिएट नहीं किया। अगर आपने क्रिएट किया होता तो आपको पता होता कि ट्रायल में जब तक आप पेमेंट नहीं करते तब तक ये पासवर्ड का ऑप्शन रहेगा। जब आप पेमेंट करते हो स्टोर की और इसकी सब्सक्रिप्शन परचेज कर लेते हो तो फिर आपके पास ये ऑप्शन ख़त्म हो जाएगा, पासवर्ड आपका स्टोर ओपन हो जाएगा, पब्लिक एक्सेस आ जाएगी स्टोर की। उसके बाद एक स्टोर मैं चेक कर लेता हूँ, मोहम्मद आसिफ। अच्छा, आपने पार्क टू शू शॉप के नाम से स्टोर ऐड किया बनाया है, और ठीक है, आपने हेडर, आपने अनाउंसमेंट बार ऐड की है, लोगो ठीक है। ये देखें यहाँ पर जिस तरह ऐड हुई है कैटे सब कैटेगरीज, ठीक है, इस तरह सब कैटेगरीज ऐड होती हैं। आप कोशिश करें कि सब आप वो ऐड कर दें। नॉर्मली जो about us, contact us, blog, ये चीज़ें आप और कैटेगरीज, ये जो सारी कैटेगरीज आपके फुटर में होती हैं। मेन में आप वो चीज़ें देखें, कोशिश किया करें कि मेन पे आप लोग अपने हेडर में वो चीज़ें रखा करें जिस पे आप ज़्यादा फोकस करवाना चाहते हैं, जिसको आप ज़्यादा हाईलाइट करना चाहते हैं। About us page, contact us page और ब्लॉग, ये ऐसे ही है जैसे कि मेरा ख्याल है ब्लॉग पे एक ecommerce स्टोर में इन चीज़ों इनकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है हेडर में, वो फुटर में ठीक रहते हैं ताकि यूज़र को अगर कांटेक्ट करना है यूज़र ने फुटर में जाए, वहाँ से क्लिक क्लिक करके कांटेक्ट कर लिया आपको। और जब आपने चैट का ऑप्शन दे दिया तो लोग चैट से भी कांटेक्ट कर सकते हैं आपको। जब चैट ऑप्शन ऐड कर दिया आपने तो इन चीज़ों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती। आपका जो हेडर, आपका जो स्लाइडर है जो आपने इमेज ऐड किया हुआ है, बेसिकली स्लाइडर तो नहीं इमेज है, इस पर कंट्रास्टिंग इश्यूज थोड़े से आ रहे हैं कि कलर स्कीम थोड़ी सी अगर इस पर बैकग्राउंड पे ओवरले ऐड हो जाती तो आपके टेक्स्ट थोड़ा ज़्यादा विजिबल हो जाता। अच्छा, नीचे आते हैं प्रोडक्ट कैटेगरीज।
यहाँ पर अगेन आसिफ साइजिंग का इशू है। अगर अगर आप अपनी पूरी प्रोडक्ट शो करवाना चाहते हो ना, तो कोशिश क्या करें पूरी प्रोडक्ट शो करवा दिया करें। अब देखें ये किसी और एंगल शो हो रही है, ये किसी और एंगल से, ये किसी और एंगल से, ये पूरी तकरीबन पूरी शो हो रही है। तो अगर आप इसको इमेज का साइज सेम रखेंगे ना तो कोशिश भी ये होगा कि आपकी ज़रा एक अच्छी लुक आ जाएगी। एक अगेन एक और चीज़, अगर यहाँ पर ओवरले ऐड हो जाए, ओरिएंटेशन इशू है बिल्कुल, अगर यहाँ पर यहाँ पर आ, अगर आप ओवरले ऐड कर देते तो ये ज़रा ज़्यादा विजिबल हो जाता, मैन शूज़। या और अगर आप उस इमेज के साइज़ को ठीक रखते, ये भी जो बैकग्राउंड पे इमेज नज़र आ रहा है आपको, ये भी बेहतर नज़र आता। तो आपका एक जो एक मिस्टेक जो करते हो आप, वो पूरे स्टोर पे कई जगहों पे जाके वो रिफ्लेक्ट हो रही होती है। अच्छा, आपने एक प्रोडक्ट ऐड की हुई है, very good. Black Friday discount. अब देखें, मैं आपको एक अगेन थोड़ा सा और समझा देता हूँ चीज़ें थोड़ी सी और चलें। अब देखें for example list of categories, अगर मैं नीचे आता हूँ तो मैं इस चीज़ को नोटिस नहीं कर पा रहा कि यहाँ पर ब्लैक फ्राइडे डिस्काउंट लगा हुआ। जब आपने किसी चीज़ को हाईलाइट करना होता है ना, दो सेक्शंस को सेपरेट करना हो, तो उन दो सेक्शंस के दरमियान में कोई ऐसी चीज़ ऐड कर दिया करें जो उन दोनों को सेपरेट भी कर रही है और हाईलाइट भी कर रही हो एट the same time. अब देखिए मैं यहाँ से स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पर आता हूँ तो ब्लैक फ्राइडे को मैं वैसे ही इग्नोर करके निकल जाऊँगा। समझ आई इस चीज़ की? ये देखें, मैं मैंने list of categories again word थी, वर्डिंग ठीक नहीं है, वर्डिंग आपको थोड़ी सी चेंज करनी चाहिए। मैं वही वही समझा रहा हूँ ना कि उस चीज़ को हाईलाइट करने का तरीका ढूंढें कि इस आपने इस इस चीज़ को, क्योंकि ब्लैक फ्राइडे डिस्काउंट सेल को आपने हाईलाइट करना है, आपने बताना है कि यार ये एक सेक्शन अलग सेक्शन है और इस पे आओ तुम यहाँ से चीज़ें परचेज करो, यहाँ पे सेल लगी हुई है, इसको ज़रा इसको ज़रा हाईलाइट कर दें। आ, इसके दरमियान में आप सब्सक्रिप्शन जैसे साइन अप जैसे आप वो करते हो, ब्लॉग का सेक्शन, बल्कि नहीं ब्लॉग का नहीं, जो ईमेल सब्सक्रिप्शन करते हो आप सब्सक्राइब का, न्यूज़लेटर सब्सक्रिप्शन का, वो आप ऐड कर दो, कोई टेस्टिमोनियल्स ऐड कर दो, आ, उसके अलावा आप यहाँ पे छोटा सा कोई स्लाइडर ऐड कर दो, अपने पार्टनर्स ऐड कर दो, brands you are selling add कर दो, इस तरह की कोई चीज़ ऐसी ऐड कर दो जो कि इन दोनों सेक्शंस को सेपरेट करे और साथ साथ यूज़र का फोकस बढ़ाए। इसको हाई इसको ज़रा बोल्ड कर दें, या इसको इसके बैकग्राउंड इसको इसको बैकग्राउंड दे दें, कोई किसी और सेपरेट कलर का बैकग्राउंड दे दें। यस शफकत हुसैन बिल्कुल सही कह रहे हो, एग्जैक्टली। अब देखिए टेस्टिमोनियल्स पे आ गया, टेस्टिमोनियल्स ज़रा ऊपर ले जाते हैं ना तो इन दोनों में गैप आ जाता और ज़रा हाईलाइट हो जाती चीज़ें। आपने वन प्रोडक्ट ऐड की हुई है, उसके बाद आपने वीडियो ऐड की है, आपने फुटर ऐड करके अपना सेक्शन ख़त्म कर दिया।
हम देखें अब अगेन कलर स्कीम का भी थोड़ा सा इसमें इशू आ रहा है। ये जो आपने ब्लूइश कलर स्कीम ऐड की है, it is not matching with this. यहाँ पर आता हूँ तो मुझे वेबसाइट एक ब्लैक एंड वाइट चीज़ लगती है। तो जब भी आप कलर स्कीम चूज़ करें, कलर स्कीम आप थोड़ी सी अच्छी प्रोफेशनल यूज़ करें। मैंने आप लोगों को एग्जांपल भी दिखाई थी, आप लोगों को एग्जांपल भी दिखाई थी कि आप लोग थीम थीम फॉरेस्ट पे जाएँ, वहाँ से कलर स्कीम कॉपी करें और वो कलर स्कीम अप्लाई करना शुरू कर दें। अगर इसकी जगह ये अगर वाइट रख देते तो वो भी ज़्यादा बेहतर होता, आ, या सेम यही कलर आप रख देते बॉटम पे तो वही रहता। हमेशा आप लोग जब भी कलर स्कीम चूज़ करें तो शेड्स ज़रूर यूज़ किया करें। ब्लू है तो ब्लू का शेड ज़रूर अप्लाई किया करें वेबसाइट पे, इससे वेबसाइट की ओवरऑल लुक बढ़ जाती है। बाकी ओवरऑल ठीक है, सब सब की मिस्टेक्स ऐसी ही हैं, सबकी मिस्टेक्स सेम है। आ, एक जैसे लोग गलतियाँ कर रहे हैं। इसके बाद मैं सिर्फ दो स्टोर चेक करूँगा और दो स्टोर, फिर आप लोगों को बड़ी क्विक सी एक चीज़ करवाऊंगा आप लोगों को, एंड then फिर हम तो लोग क्लास छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, जो लोग छोड़ के जाएंगे क्लास वो ज़रूर उनको लॉस फील करवाएंगे हम, क्योंकि पता है एक घंटा होने वाला है क्लास शुरू है तो अटेंडेंस लग जाएगी हमारी, तो let's go. ऐसे ही बताता हूँ सारा। और क्लास छोड़ के जाएँ, शाबाश, ताकि जितने कम लोग होंगे मुझे उतने कम क्वेश्चन एंटरटेन करने पड़ेंगे। अच्छा जी, आम, उसके बाद स्टोर जो चेक होगा, स्टोर में स्क्रॉल ऐड किया, क्या स्क्रॉल क्या ऐड करना है चला कैसे? स्टोर में देख रहा हूँ किसका चेक करें स्टोर। ये यहाँ पे फरमाइश पे स्टोर चेक नहीं होगा, फरमाइश पे स्टोर नहीं चेक होगा, यहाँ पर फरमाइश पर स्टोर चेक नहीं होगा। चलें हम स्टोर चेक करते हैं। इमरा अनवर, इमरा अनवर है यहाँ पे, इमरा अनवर है यहाँ पर, नहीं है, ओके नहीं है, ओके नेक्स्ट। नेक्स्ट यहाँ पर आमना वाहिद, आमना वाहिद नहीं है, ओके। सना तनवीर, सना तनवीर का स्टोर हम चेक करते हैं। मिस्टेक सबकी कॉमन है, एक एक जैसी मिस्टेक होती है सबकी, आप लोग सब एक जैसी मिस्टेक करेंगे। अब यहाँ पर देखें, अब आप लोग खुद मिस्टेक निकालेंगे जैसे मैंने पहले स्टोर पे मिस्टेक्स निकाली हैं। यहाँ देखें, यहाँ पर कोई लिंक एडेड नहीं है, Black Friday sale is on, कितनी परसेंट सेल दे रहे हैं। मेन्यू में दो लाइंस हैं, नेविगेशन में दो लाइंस हैं, ठीक है। आपका जो जो इसका साइज़ है, लोगों का साइज़ है बहुत बड़ा है, ठीक है। नीचे आते हैं, इमेज क्वालिटी डिस्टॉर्टेड है। अगेन नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखें टेक्स्ट साइज, अगेन वही इशू है जो पहले बता चुका हूँ, टेक्स्ट साइज, ठीक है। बाकी आपने इमेज अपने ब्लैक फ्राइडे के सेल्स की आइटम ऐड की है, वेरी गुड। कलेक्शन लिस्ट आपने ऐड की है कि आपकी कौन कौन सी कलेक्शंस हैं, ठीक है, ओके। नीचे देखें इमेज क्वालिटी कितनी बुरी है, ये जो वीडियो की क्वालिटी है। नीचे आते हैं, बाकी आपकी कलर स्कीम बहुत अच्छी है। टू बी ऑनेस्ट काफ़ी कलर स्कीम आपकी जो आपने चूज़ की है, कलर स्कीम बहुत अच्छी है। आपका लोगों लोगों के आपने लोगों के कलर के साथ मैच किया हुआ है सारी चीज़ों को, बट इमेज क्वालिटी इश्यूज हैं थोड़े से इसमें, बस इमेज क्वालिटी और टेक्स्ट के नंबर ऑफ करेक्टर्स के इश्यूज हैं। बाकी आपका स्टोर अच्छा प्रोफेशनल स्टोर लग रहा है। आप लोग तो मास्टर हो गए हैं, ऐसे ही काम कर करते रहें आप लोग, एक दिन चमकते दमकते सितारे बन जाएंगे शॉपिफाई के। अच्छा, यहाँ पर क्या मिस्टेक है, कलेक्शन पेजेस में क्या मिस्टेक है? वैसे मैंने बताया नहीं अभी कलेक्शन पेज को ऐसे ऐड करना, एडिट करना, लेकिन क्या मिस्टेक है कलेक्शन पेजेस? इमेज साइज का इश्यू नहीं है। यहाँ पर आपको एक रो में ज़्यादा इमेजेस शो करवाने चाहिए थे। अब यहाँ पर देखें मुझे स्क्रॉल करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा और मल्टीपल पेजेस बन गए हैं। यहाँ पर मेन इशू ये है, एक एक रो में चार इमेजेस, चार प्रोडक्ट्स ऐड कर देते तो वो बेहतर होता, ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्ट शो करवा सकते हैं आप। लेकिन बताया नहीं मैंने आप लोगों को, इसलिए इसको इग्नोर कर रहा हूँ मैं। तो इमेज क्वालिटी के इश्यूज़ हैं ज़्यादा लोगों के issues like like attention to details के हैं कि आप लोगों ने अटेंशन टू डिटेल नहीं रखी हुई। uh, मैं सोच रहा था कि आप लोगों को मैं असाइनमेंट एक दूँ ऐसी जिसमें मैं आप लोगों को एक लैंडिंग पेज का एक रफ स्ट्रक्चर बना कर दूँ, रफ स्ट्रक्चर, और आप लोग उसी स्ट्रक्चर को कॉपी करें। यानी आप लोगों को मैं एक कस्टम स्ट्रक्चर दूँ आप लोगों को बना के, एक रफ सा स्ट्रक्चर कि आप लोगों ने इस स्ट्रक्चर पे बनाना है वेबसाइट को। बट देखेंगे कि हम इस नेक्स्ट वीकेंड पे या इस वीकेंड पे असाइनमेंट दें आप लोगों को तो वो जाएगा। तो आप लोग जब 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 मैं आप लोगों को वो करवा लूँगा ना पेज फ्लाई, पेज फ्लाई करने के बाद मैं आप लोगों को फिर वो करवाऊँगा, ताकि आप लोग कस्टम पूरा एक पेज बना सकें ज़ीरो से। एग्जैक्टली इस तरह ही दूंगा आप लोगों को कि आप लोग आप लोगों को एक पूरा स्ट्रक्चर बना के दूंगा, रफ वायर फ्रेम्स को कहते हैं, वायर फ्रेम, ठीक है। तो वायर फ्रेम पे आप लोगों को नहीं, मैं इस पे बनाता हूँ वायर फ्रेम जो बनाता हूँ मैं, एक टूल है इसको कहते हैं पीडोको, इस पे बनाता हूँ वायर वायर फ्रेम बनाने के लिए हमेशा मैं ऐसे ही ये टूल यूज़ करता हूँ हमेशा। जब भी क्लाइंट्स के लिए भी वायर फ्रेम बना रहा होता हूँ तो मैं यही टूल यूज़ करता हूँ हमेशा। यहाँ पर easily drag and drop wire frame बन जाते हैं। सेम उसी तरह कॉपी करना है आपने।
Wire frame rough structure होता है यार एक, जैसे जैसे देखिए ये बना हुआ है। वायर फ्रेमिंग मैं क्लाइंट्स के लिए बहुत वायर फ्रेमिंग करता हूँ। मैं बेसिकली आजकल बहुत सारे क्लाइंट्स को मैं वायर फ्रेमिंग के वायर फ्रेम बना के दे रहा हूँ एप्लीकेशंस के। तो ये बहुत बड़ी स्किल है आजकल, बहुत बड़ा काम है। प्रोजेक्ट मैनेजर को ये चीज़ ज़रूर आनी चाहिए। खैर आते हैं नेक्स्ट स्टोर की तरफ, एक एक स्टोर और चेक करते हैं। आम, उसके बाद फिर आप लोगों को मैं ना पॉपअप ऐड करना बताता हूँ शॉपिफाई स्टोर में कि आप आ, किस तरह से लीड कलेक्ट कर सकते हैं और उस उस लीड को आप सेव करवा सकते हैं mailchimp में। मैं आपको हिंट दे दिया, अब आप लोग खुद उसको जाकर एक्सप्लोर करेंगे। ड्रैग एंड ड्रॉप टूल है, पूरा एक वायर फ्रेम बड़े इजीली तैयार हो जाता है। उसके बाद मैं नेक्स्ट स्टोर चेक करता हूँ, जिशान रियाज। जिशान रियाज हैं यहाँ पर। अच्छा जी, furniture things black and white रखा हुआ आप लोगों ने, आपने वेरी गुड। और आपने एक और अच्छा काम किया कि आपने फ्री थीम पे काम किया है, this is good. Image sizing का इशू अगेन देख लें, इमेज साइजिंग का इशू है, पहली चीज़ तो ये नज़र आ रही है आपको, क्लियर कट। फीचर्ड प्रोडक्ट, अब यहाँ पर देखें, वेरी गुड जिशान, अच्छा काम किया है। अगर अगर आपने यहाँ पर उसके सिर्फ करेक्टर साइजिंग को ध्यान दिया होता ना तो ये बहुत अच्छा सेक्शन है आपका। यानी आपने कलर स्कीम, इमेजेस के साइजिंग सारे सेम रखे हैं, सिर्फ क्या इशू आ रहा है, करेक्टर का इशू आ रहा है, बाकी चीज़ बहुत अच्छी है, वेरी गुड। मल्टीमीडिया बनेगा, अच्छा ओके ठीक है। आपने यहाँ पर what people से, यहाँ पर आपने जो टेस्टिमोनियल्स ऐड किए हैं वो भी बड़े बहुत अच्छे ऐड किए हैं, वेरी गुड। तीन ऐड किए हैं बट ठीक है, अच्छे ऐड किए हैं। और आपने नीचे फुटर ऐड किया। सिंपल सी वेबसाइट है, बहुत एलिगेंट लग रही है, वेरी गुड। सिंपल सादा सी ब्लैक एंड वाइट सी वेबसाइट है और अच्छी लुक दे रही है। सिर्फ क्या है, एक सजेशन मेरी इसमें है कि ये एक फर्नीचर की वेबसाइट है जिसमें आप हम जिसको कहते हैं हाउस होल्ड आइटम्स या जिसको आप कहते हो लग्जरी आइटम्स, थोड़ा सा थोड़ा सा इसको इम्प्रूव इस तरह किया जा सकता है कि थोड़ी सी कलर स्कीम बेहतर हो सकती थी, क्योंकि जो नॉर्मली इंटीरियर डिज़ाइनिंग की चीज़ें होती हैं वो कलरफुल नज़र आनी चाहिए, वो ज़्यादा अच्छा इफेक्ट इम्पैक्ट देती हैं कस्टमर्स को, कलरफुल होनी चाहिए। बाकी आपका काम अच्छा है, वेरी गुड।
लेआउट बहुत अच्छी है, हेडर थोड़ा बड़ा होना चाहिए। ये मैं मैंने सजेशन दी नहीं, बट ज़ीशान रियाज को खुद ही आइडिया हो गया होगा कि स्क्रीन पे हेडर किस तरह का नज़र आ रहा है। वो एक ऑब्वियस सी चीज़ है, हेडर थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए। इसको सेंटर करके थोड़ा सा साइज़ बढ़ा दें तो वो ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, यानी इसका जो फ़ॉन्ट साइज़ है थोड़ा सा बढ़ा देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। आपके सैम्पल जो आपके अकॉर्डिंग गुड स्टोर हो, यहाँ पे अदील हम गुड बैड नहीं खेल रहे, या हम गुड बैड की जिसे कहते हैं ना एक गुड बैड नहीं देख रहे, हम हम यहाँ पे सिर्फ ये देख रहे हैं कि हम चीज़ों को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। सारे काम बहुत अच्छे होते हैं, कोई भी हर बंदा अपनी अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश कर रहा होता है, बट क्या होता है बेस्ट देने के बावजूद भी चीज़ों में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत होती है। हम सिर्फ इम्प्रूवमेंट्स बता रहे हैं उनको किस तरह से इम्प्रूव किया जा सकता है। हर चीज़, हर हर स्टोर अपने आप में एक बेस्ट चीज़ है, हर बंदे ने बहुत अच्छा काम किया, बेस्ट काम किया, तो हम सिर्फ इम्प्रूवमेंट्स बता रहे हैं उसको कि कलर स्कीम किस तरह इम्प्रूव की जा सकती है, या उसका उसमें कौन से एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि इम्प्रूव किए जा सकते हैं। हम सिर्फ ये सजेशन देंगे। ग्रेडिंग आप लोगों की ज़िंदगी भर होती रही है, आप लोग यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, स्कूल में ग्रेडिंग करवाते रहे अपनी, तो यहाँ भी ग्रेडिंग करेंगे तो फ़ायदा नहीं है। हाँ, मेरे स्टोर पे इम्प्रूवमेंट का बता दें। सईदा अरुणा अतर, आपकी भी गलतियाँ सेम ऐसी ही होंगी जैसी सबकी हैं कि इमेजेस का इशू होगा या चलें खैर चलें मुझे ये बताएं कि आप लोगों ने हम हम फिर किसी दिन किसी दिन टाइम निकाल के और स्टोर्स को चेक कर लेंगे। जब आप लोग स्टोर बनाएंगे तो क्लाइंट नॉर्मली अपने इमेजेस खुद देगा, नहीं देगा तो वो फिर आप लोगों को कह देगा कि इमेजेस किस तरह के थीमेटिक थीम्स होने चाहिए, या आप क्लाइंट को सजेशन दे दोगे यार ये इमेजेस हैं, ये इमेजेस यूज़ कर लें हम, तो उसमें से वो इमेजेस चूज़ कर लेगा, आप वो इमेजेस अपनी वेबसाइट पे एम्बेड कर सकते हैं। अच्छा मुझे ये बताएं कि आप लोगों ने अब mailchimp सीखना है या हम स्टोर रिव्यू करते रहें, स्टोर रिव्यू करें और या कुछ और पढ़ लें। mailchimp सीखना है या तो टाइम हमारे पास है अभी एक घंटा है तकरीबन। क्या कहते हैं mailchimp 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 order पे काम किया है, प्लीज़ चेक। अच्छा ऑर्डर पे काम किया है, मैं ऑर्डर वाला देख लूँ। तैमूर कुरैशी, ये तैमूर ने ऑर्डर कंप्लीट किया है एक, हम वो देख लेते हैं पहले एक, उसके बाद mailchimp करते हैं। ये देखें तैमूर ने स्टोर बनाया है, ऊपर आपका ट्रेडिशनल सा लोगो है, अच्छा, नीचे उन्होंने हेडर बनाया हुआ है, वेरी गुड। फुल पेजर एक उनका एक स्लाइडर है, स्लाइडर को ऑटो होना चाहिए बट ये ऑटो नहीं हो रहा। और जो बैकग्राउंड पे इमेजेस क्वालिटी लगी है, इमेजेस क्वालिटी बहुत बुरी है यार, इमेज क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। फ्रंट बहुत अच्छा नज़र आ रहा है ये जो ये जो है, बट इमेज क्वालिटी थोड़ी सी बैकग्राउंड पे बुरी है, लेकिन ब्लर है बहुत ज़्यादा। अगर क्लाइंट ने ऐसी दी हुई है फिर तो कोई सोल्यूशन नहीं है, बट इसको बेहतर किया जा सकता था। नीचे आते हैं तो उन्होंने एक साइड पे इमेज दो सेक्शंस ऐड किए हैं, शॉप now, ठीक है, ओके, ठीक है। वीडियो ऐड किए, सिंपल सा देखें, इसको इसको एज टू एज होना चाहिए था तैमूर, इसको एज टू एज होना चाहिए था। और प्ले का बटन, अगर आप ये प्ले का बटन की क्वालिटी बहुत ख़राब है, ठीक है, प्ले के बटन की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए थी। आपने खुद बना के ऐड किया होगा I think ये प्ले का बटन, तो इसको बेहतर बनाया जा सकता था। और इसको अगर आप पी एन जी कर देंगे तो ये बैकग्राउंड कलर के साथ ब्लेंड हो जाएगा। शॉप now, best sellers, ये बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। प्रोडक्ट के इमेजेस के साइजेस से ठीक सेम है और टेक्स्ट भी सेम, ठीक है, ठीक है। और आपने यहाँ पर ऐड किया हुआ ये अभी अभी स्टोर मेरा ख्याल है अनकम्प्लीट है, तो ये कंप्लीट होना बाकी है। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी जो कि इम्प्रूव होने वाली हैं। ओवरऑल लुक अच्छी है, स्ट्रक्चर अच्छा है। शॉपिफाई के अंदर इटसेल्फ बहुत सारे फ़ॉन्ट्स होते हैं, जो प्रीमियम थीम्स होते हैं उसमें फ़ॉन्ट्स की एक पूरी लंबी लाइन होती है, आप वो लाइन यूज वो वहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ऐसा ही वही कह रहा हूँ ना तैमूर, ये प्रीमियम थीम है तो प्रीमियम थीम्स में तो लाइन लाइन ऑफ थीम होती है, उसका आप यूज़ कर सकते हैं। चलें खैर, आते हैं अपने mailchimp की तरफ। mailchimp आप लोगों को थोड़ा सा समझा देता हूँ, mailchimp की बेस्ट स्ट्रक्चर, बेस्ट प्रैक्टिसेस समझा देता हूँ थोड़ी सी आप लोगों को। साइन अप करेंगे सबसे पहले हम लोग, मैं mail dot Yahoo dot com open कर लेता हूँ। ईमेल लिखेंगे medical wonders at Yahoo dot com. User name लिखेंगे, हम यूज़र नेम रख लेते हैं ecommerce batch two. Password हम ये रख लेते हैं कौन सा मैंने बाद में यूज़ करना है इसको, एंड साइन अप। ठीक है, आपको ईमेल आएगी, वेरिफिकेशन ईमेल, आप उस ईमेल को वेरीफाई करेंगे, activate your Mailchimp account, and आपका mailchimp अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। I am not robot. Account setup, मैं यहाँ पर फ्री अकाउंट में जा रहा हूँ। ये आपको दो हज़ार कॉन्टैक्ट्स, दो हज़ार कॉन्टैक्ट्स का मतलब ये है कि दो हज़ार लोगों का डेटा मैनेज करने की आप लोगों को परमिशन देगा। mailchimp email marketing के लिए यूज़ होता है, जहाँ से मिर्ज़ा। अच्छा, नाम ऐड करेंगे अपना, यहाँ मैं ऐड किया, यहाँ से अपने स्टोर का यू आर एल ऐड कर देता हूँ मैं।
बिजनेस नेम है, continue. Do you have any contacts, इसको आपने नो कर देना है, इसको रहने दें फिलहाल ऐसे ही। Continue. What do you sell, मैं प्रोडक्ट सेल करता हूँ, ecommerce स्टोर है, एंड कंटिन्यू। आपको क्या चाहिए, इसको मैं कुछ भी नहीं चाहिए मुझे, कंटिन्यू एंड डन। फिलहाल हम इसको इतना ही करेंगे। अच्छा, मैं आता हूँ वापस अपने, ओके। अगर आप इसके साइड मेन्यू में देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ऑडियंस, कैंपेन्स, ऑटोमेशंस, वेबसाइट बनाना जिस पे लैंडिंग पेजेस बनते हैं, कंटेंट स्टूडियो, इंटीग्रेशन नजर आएंगे। मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसको वैसे ही इंट्रोडक्शन भी बता देता हूँ कि आप mailchimp को किस तरह से मैनेज कर सकते हैं, mailchimp पे किस तरह से डिफरेंट ईमेल कैंपेन सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि जैसा कि आपके पास पास फॉर एग्जांपल आपका एक कस्टमर है जो कि ए कैटेगरी कस्टमर है, आपका कस्टमर है जो कि बी कैटेगरी कस्टमर है, कस्टमर है C category, customer D category है, ई कैटेगरी कस्टमर्स हैं। अब ने आपने कस्टमर्स को डिफरेंट कैटेगराइज किया हो, जैसे वी I P हो सकता है, वी वी I P हो सकता है, तो डिफरेंट टाइप के कस्टमर्स हो सकते हैं। अगर आपने ए वालों को डिफरेंट ईमेल सेंड करनी है, बी वालों को डिफरेंट ईमेल सेंड करनी है, सी वालों को डिफरेंट ईमेल सेंड करनी है, डी को अलग और ई को अलग, तो वो किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट लिस्ट को किस तरह मैनेज कर सकते हैं कि उसमें आप ए वालों को भी ऐड करें, बी वालों को भी ऐड करें, सी वालों को भी ऐड करें, बट जब ईमेल सेंड करें तो ए वालों को जो जो ईमेल ए वालों को जा रही है वो बी वालों को ना जाए, जो ईमेल सी वालों को जा रही है वो डी वालों को ना जाए। इस तरह से आप किस तरह किस तरह मैनेज कर सकते हैं अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट को। उसके लिए मैं आपको एक एक्सेल शीट का स्ट्रक्चर समझाता हूँ। एक्सेल शीट में आप किस तरह से पहले स्ट्रक्चर बनाएंगे and then you will send email, और उसके बाद फिर हम इसको mailchimp के साथ इंटीग्रेट करके देखते हैं कि mailchimp के साथ हम किस तरह से इंटीग्रेट कर सकते हैं mailchimp को। हमारे पास टाइम है अभी, तो कोशिश करें बैठे रहें। कुछ लोग छोड़ के भाग चुके हैं, आप लोगों में टेम्परामेंट है तो बैठे रहें, नहीं तो आप लोग जा सकते हैं, सीखना चाहते हैं तो बैठ सकते हैं। चलें, अगर मैं आपके पास, ये मेरे पास आ गया मेरा एक्सेल, इसको मैं ज़रा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को नज़र बेहतर आए। अच्छा, पहली चीज़ आपने यहाँ पर first name, last name, email, country, customer category, ठीक है, जैसे मैंने ये तीन चार चीज़ें ऐड कर दी हैं। फर्स्ट नेम, चले मैं पहले इसका एग्जांपल ले लेता हूँ। नेम, यहाँ पर मैं कहता हूँ अली अहमद, ये मैंने ऐड कर दी डमी, ठीक है, डमी के तौर पे ऐड कर दिया। अब हमारे पास बात यह है कि फॉर एग्जांपल आपके पास यहाँ पे दस हज़ार कस्टमर्स का डेटा है, उनका नाम लिखा हुआ है। अब आप इसको किस तरह से कन्वर्ट करेंगे, फर्स्ट और लास्ट नेम अलग अलग करेंगे।
मैं आप लोगों से पूछता हूँ कि फर्स्ट और लास्ट नेम अलग अलग कैसे करेंगे। ये पहले आप लोगों को मैनुअल बता रहा हूँ अदील, बाद में ऑटोमेशन की तरफ जाते हैं। स्प्लिट फार्मूला आपने बताया था, वो तो मैंने बताया था, क्या बताया था, कहाँ जाऊँ मैं? चले मैं खुद ही चला जाता हूँ आप लोगों के डेट इसमें आया मैं डेटा में, delimited, next space next finish. ये मेरे फर्स्ट नेम लास्ट नेम अलग अलग हो गए। मैं इसको कॉपी करता हूँ तो यहाँ पर लाकर पेस्ट कर देता हूँ। ये मेरे फर्स्ट नेम लास्ट नेम अलग अलग हो गए। यहाँ पर मैं ईमेल आईडी ऐड करता हूँ, ईमेल आईडी मैं अपना ही ऐड कर रहा हूँ। डमी डमी पेजिंग के पासवर्ड्स ये मैंने ऐड कर दिया। कंट्री में ऐड कर देता हूँ। कस्टमर कैटेगरी इसको ए करता हूँ फॉर एग्जांपल, इसको ए, इसको बी, इसको सी, इसको ए, ठीक है। ये मैंने एक शीट बना दी है अपने पास जिसमें मैंने कस्टमर का first name, last name, email, country and category कर लिया। अब यहाँ पर बेसिकली इस शीट को बनाने का मकसद ये होता है कि आप लोग अपने कस्टमर की कैटेगराइजेशन जिस तरह मर्जी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने वो लोग जो पाकिस्तान में रहते हैं उनको ईमेल सेंड करनी है तो सिर्फ उन्हीं लोगों को सिलेक्ट करके जो पाकिस्तान में रहते हैं उनको ईमेल सेंड कर सकते हैं। अगर आपने बी कैटेगरी के कस्टमर को ईमेल सेंड करनी है तो बी कैटेगरी को सेंड कर सकते हैं, ए कैटेगरी को सेंड करनी है तो ए कैटेगरी को सेंड कर सकते हैं। तो it totally depends कि आपने किस तरह के कस्टमर को सेंड करनी है। Even you can segregate based on country, based on customer category, based और बेस्ड ऑन क्या उसने कौन सी प्रोडक्ट बाय की है, उसके मुताबिक आप हर चीज़ मैनेज कर सकते हैं। बट मैं आप लोगों को दो टेस्ट केसेस समझा रहा हूँ, कंट्री और कस्टमर कैटेगरी। आते हैं वापस अपने शॉपिफाई के सॉरी mailchimp में, शेयर। यहाँ पर मैं ऑडियंस में आया और यहाँ मेरे पास बटन है ऐड your contacts. मैंने कॉन्टैक्ट्स ऐड करने का बटन प्रेस किया। यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन है कि अपलोड करनी है आपने सी एस वी फाइल या कॉपी पेस्ट करना है। आप C S V file upload भी कर सकते हैं और कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। मैं कॉपी पेस्ट के ऑप्शन पे जा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास ऑप्शन आ रहा है paste your contact information in the fields below, email, email address. अब आपने कोशिश ये करनी है कि जो भी आप लोग रखें, फॉर एग्जांपल जैसे ईमेल एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ है ईमेल एड्रेस, तो आपका जो एक्सेल शीट है उसमें नाम ईमेल एड्रेस होना चाहिए। कोशिश ये करनी है, ना भी हो तो कोई मसला नहीं है, बट ईमेल एड्रेस मैं कर दिया उसको। फर्स्ट नेम है तो फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है तो लास्ट नेम है। मैं यहाँ से डेटा जो मैंने बनाया था वो मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया। देखिए ये डेटा मेरा पेस्ट हो गया। मैं कंटिन्यू टू ऑर्गेनाइज का बटन मैंने प्रेस किया It will take some time, थोड़ा सा टाइम लेगा। देखें ये उसने पूछा मुझसे subscribe, okay continue to tag, यहाँ कुछ नहीं करना आपने, इसको कंटिन्यू टू मैच। अब देखें उसने first name, last name, email address automatically उसने पिक कर लिया, बट दो कॉलम्स ऐसे हैं जो कि जो कि मैंने कस्टम बनाए थे वो उसने पिक नहीं किए। देखें ये ग्रीन है, ग्रीन कह लें या चलें ग्रीन का शेड कह लें, और ये जो है दो कॉलम्स मेरे मेरे ब्लू सॉरी ऑरेंज हैं जो कि उसने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट नहीं किए। इस पर क्या करूँगा मैं, ये देखें इस पर क्लिक किया मैंने और यहाँ पर मैं एक क्रिएट न्यू फील्ड और यहाँ लिख दिया मैंने कंट्री, कंफर्म। जैसे क्लिक करूँगा तो मेरी ये फील्ड ऑटोमेटिकली ग्रीन हो जाएगी। इसका मतलब है ये फील्ड इसमें मैनुअली एडेड हो गई है। कस्टमर कैटेगरी है, इस तरह इसको करूँगा मैं क्रिएट अ न्यू फील्ड, का नाम देंगे हम customer customer category and confirm. हमारी फील्ड्स ऐड हो गई। Finalize import and complete import. जैसे ही ये कंप्लीट होगा आपके सात कॉन्टैक्ट्स इंपोर्ट हुए, हमने सेवन लोग ही ऐड किए हैं इसमें, तो सात के सात कॉन्टैक्ट्स यहाँ पर इंपोर्ट हो गए हैं। ये देख लीजिए जरा, आपको यहाँ पर आठ नज़र आ रहे हैं। आठ इसलिए नज़र आ रहे हैं कि सात तो वो हैं जो मैंने ऐड किए हैं, एक मैं खुद हूँ जिसका ये अकाउंट है, ठीक है, तो इसलिए आपको यहाँ पर आठ नज़र आ रहे हैं। इस तरह से आप कॉन्टैक्ट लिस्ट को इंपोर्ट कर सकते हैं। अब बात यह आती है कि आपने अगर इन लोगों को ईमेल सेंड करनी है तो ईमेल किस तरह सेंड करेंगे, अलग अलग सेक्शन ए को, सेक्शन बी को, या कैटेगरी ए को, कैटेगरी बी को, या पाकिस्तानी को, इंडियन को, किस तरह से डिफरेंट ईमेल डिफरेंट को सेंड करेंगे। बट उससे पहले आप लोगों को ईमेल टेम्पलेट होना ज़रूरी है आप लोगों के पास। तो मैं कैंपेन्स में आया, कैंपेन्स, यहाँ पर ईमेल टेम्पलेट्स का ऑप्शन मेरे पास है। जो इसका फ्री सॉरी इसका जो फ्री ट्रायल है, जो ये जो फ्री यूजेज है, उसमें आप लोगों के पास ऑप्शन थोड़े कम होते हैं। ऑप्शन कम किस लिए होते हैं देख लें। मैं टेम्पलेट बनाना चाहता हूँ, यहाँ पर टेम्पलेट कुछ बने बनाए पहले से मौजूद हैं, बेसिक टेम्पलेट्स और ये सारी चीज़ें, बट कुछ ऐसे हैं जो प्रीमियम है। देखें ये प्रीमियम है, ये स्ट्रक्चर प्रीमियम है, ये प्रीमियम है। तो यहाँ पे आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ कुछ बने बनाए टेम्पलेट्स भी पड़े हुए हैं, आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं जो फ्री होंगे, ठीक है। जैसे ये है, मैं इसी को यूज़ कर लेता हूँ। आप बनाना चाहें बना सकते हैं, ड्रैग एंड ड्रॉप है कम्प्लीटली, आपको उसमें सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करना है एलिमेंट्स को और आपके टेम्पलेट्स बनते जाएंगे ऑटोमेटिकली।
आप लोगों में से जो कोडर हैं, जिन लोगों को कोडिंग आती है, वो लोग इसके टेम्पलेट्स बना के भी सेल कर सकते हैं। लोगों को इसकी इसके गिग्स की रिक्वायरमेंट, गिग्स बहुत ज़्यादा हैं और इसकी डिमांड ही बहुत ज़्यादा है कि कस्टम ईमेल टेम्पलेट्स बना के दें हमें। मैं इसी को ऐसे ही रख रहा हूँ, इसमें चेंजेस नहीं कर रहा कुछ भी, ठीक है। और इसको मैं सेव एंड एग्जिट कर लेता हूँ, नाम दे देता हूँ इसका मैं ई रोज़गार, ठीक है। ईमेल टेम्पलेट मेरे पास बन गया। अब मैं अपनी कैंपेन्स में आया, क्रिएट कैंपेन, रेगुलर ईमेल मैंने क्रिएट करनी है। अब देखें यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है edit recipient list, landing page बना सकते हैं यहाँ पर आप। अच्छा, ऑल सब्सक्राइबर और to a new group, new group मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पर आपके पास न्यू सेगमेंट आ रहा है और अगर आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास सारी वो लिस्ट ऑफ फील्ड्स आ जाएंगे जो आपके पास मौजूद हैं यहाँ पर, ठीक है। कस्टमर कैटेगरी हमने बनाई हुई है, कंट्री बनाई हुई है। मैं कहता हूँ customer category, customer category is equal to A. वो लोग जो कस्टमर जिनकी कैटेगरी ए है सिर्फ उन्हीं को आपने चूज़ करना है। मैंने इसको सेव किया, जैसे सेव करेंगे तो देखें चार रेसिपेंट मेरे पास आ गए हैं। मेरे एक्सेल शीट में चार लोग ही ऐसे थे जिनको मैंने ए कैटेगरी दी थी, ठीक है, जिनको मैंने ए कैटेगरी दी, चार लोग ऐसे थे। अगर मैं कहता हूँ देखें एडिट रेसिपिएंट, मैं कहता हूँ मैंने उन लोगों को सेंड करने जो पाकिस्तान में रहते हैं। मैंने कंट्री किया, यहाँ कर दिया मैंने पाकिस्तान, सेव करें तो मेरी ये ईमेल सिर्फ उन्हीं लोगों को जाएगी जो पाकिस्तान में रहते हैं। दो लोग थे, मैंने अपने एक्सेल शीट में दो लोगों को पाकिस्तान का टैग दिया था, तो ये मेरी ईमेल सिर्फ उन्हीं लोगों को जाएगी जो दो लोग मैंने सेलेक्ट किए हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं। मैं कहता नहीं यार ओके, मैंने पाकिस्तानी लोगों को सेंड कर दी ईमेल, इस तरह करो आप इंडिया वालों को सेंड करो। अब सिर्फ इंडिया वालों को सेंड होगी ईमेल। समझ आ रही है इस चीज़ की? mailchimp बहुत बहुत एडवांस टूल है, मैं सिर्फ आप लोगों को बेसिक समझा रहा हूँ इसकी, बाकी आप लोग खुद से भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। अच्छा, फ्रॉम फ्रॉम आपने किस नाम से सेंड करनी है, किस ईमेल से सेंड करनी है, वो ऑप्शन आ जाएगा, उसमें आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद सब्जेक्ट लाइन आपने क्या ऐड करनी है, ईमेल के सब्जेक्ट लाइन ऑब्वियसली आप लोगों को पता है कि सब्जेक्ट लाइन क्या होती है। उसके बाद कंटेंट, आपने कौन सी ईमेल सेंड करनी है, जो आपने डिज़ाइन किया हुआ है टेम्पलेट, आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देखें ये देखें सेव टेम्पलेट्स, और ये मैंने टेम्पलेट जो बनाया हुआ था वो सिलेक्ट कर लिया।
कंटिन्यू। फ्री फ्री जो है वो इनिशियली इनफ है, नहीं टाइम कंज्यूमिंग नहीं होगा जुनैद। दुनिया में आज यही प्रैक्टिसेस चलती हैं। मैं पिछले पाँच साल से छः साल से email marketing कर रहा हूँ क्लाइंट्स के लिए, तो हम यही प्रैक्टिस हमारी चल रही होती है। चाहे आप माउटिक यूज़ कर लें, कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर लें, उसमें प्रैक्टिस यही होती है। रेसिपेंट दोबारा देख लें, अगर आपने सबको सेंड करनी है, सबको सेंड करनी है तो ये देखें ऑल सब्सक्राइबर एंड ऑडियंस, जब सबको सेलेक्ट करेंगे तो all subscriber and audience select कर लेंगे। किसी स्पेसिफिक ग्रुप को सेंड करनी है, जैसे आप किसी कंट्री के बेस पे करना चाहते हो, कस्टमर कैटेगरी जो हमने बनाई थी फील्ड उसके मुताबिक करना चाहते हो, तो कस्टमर कैटेगरी सेलेक्ट किया मैंने। मैं कहता हूँ ए एंड सेव। तो मेरे ये ईमेल सिर्फ उन लोगों को जाएगी जो मेरे ए कैटेगरी कस्टमर है। और वैसे भी जुनेद, आप आप आपके जो बिजनेस है उसमें कोई आप हज़ारों कैटेगरीज के कस्टमर नहीं बनाते, आपके दो तीन तरह के कस्टमर कैटेगरीज होती हैं और उन्हीं को आप मैनेज कर रहे होते हो, इससे ज़्यादा मैं कस्टमर कैटेगरीज नहीं होती। ठीक है, अच्छा जी, ये आ गया। आपने सारी चीज़ डिज़ाइन करनी है। देखें आपका फ्रॉम ईमेल एड्रेस आ जाएगा, सब्जेक्ट लाइन आप लोग ऐड करोगे, डिज़ाइन अपना सेलेक्ट कर लोगे, डिज़ाइन सेलेक्ट कर लोगे एंड इसको आप सेंड का बटन प्रेस करोगे तो आपकी ये ईमेल सेंड हो जाएगी उन लोगों को जो इस ईमेल लिस्ट में एडेड है। मैंने पूछना चाह रहा हूँ कि अभी आपने थोड़े से ईमेल ऐड किए हैं, ज़्यादा डेटा कैसे मैनेज करेंगे? ऐसे ही होता है मोहम्मद जुनैद, ऐसे ही मैनेज होता है जैसे मैंने किया है। एक्सेल से ही यहाँ पे इंपोर्ट किया जाता है डेटा हमेशा। आप अपने डेटाबेस से लिस्ट इंपोर्ट कर लेते हो और यहाँ पर उसको ऐड कर देते हो। और और मैंने आप लोगों को अभी जैसे बताया कि बहुत एडवांस टूल है, ये आपकी डेटाबेस के साथ ऑटोमेटिकली ए पी आई के थ्रू कनेक्ट भी हो जाता है। उससे भी क्या होगा कि जैसे ही कस्टमर आपकी वेबसाइट पे ऐड होगा वो आपकी यहाँ पे लिस्ट में ऑटोमेटिकली ऐड होता रहेगा। इंपोर्ट का अगेन बता दूँ, इतना स्टार्ट में बिल्कुल ये तो स्टार्ट स्टार्ट का एक सेक्शन है। तो और से सी एस वी डाउनलोड कर लें, सिर्फ अपने कस्टमर सारे सेलेक्ट करने हैं और सी एस वी डाउनलोड कर लें। अच्छा, कस्टमर कैसे इंपोर्ट करने हैं, अपनी ऑडियंस में जाना है, दोबारा बता देता हूँ। अब नेट इशू हो तो फिर मैं इस चीज़ को बार बार तो रिपीट नहीं कर सकता। चलें खैर एक बार बता देता हूँ आपको। व्यू कॉन्टैक्ट, यहाँ पे अपने ऐड कॉन्टैक्ट्स, ये ऐड कॉन्टैक्ट्स, ठीक है, इंपोर्ट कॉन्टैक्ट्स यहाँ पर आएगा। अगर डेटाबेस से कनेक्टेड है फिर कैटेगरी वाइज होंगे, ठीक है। इंपोर्ट कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे, चाहें तो कॉपी पेस्ट कर लें, चाहें तो आप C S V file download कर लें, ठीक है, क्लियर। अच्छा, एक चीज़ आप लोगों को मैं समझा देता हूँ और कि आपने अपने शॉपिफाई स्टोर के साथ किस तरह कनेक्ट करना है, शॉपिफाई स्टोर के साथ किस तरह कनेक्ट करना है अपने इस mailchimp को, वो बता देता हूँ। आपने यहाँ पर आना है इंटीग्रेशंस, और यहाँ पर आपके पास ecommerce, और यहाँ पर आपके पास आ रहा होगा शॉप सिंक फॉर शॉपिफाई, ठीक है, shop sync for Shopify. Click करेंगे कनेक्ट अ न्यू साइट, या अगर आप इस, इसको नहीं फॉलो करना चाहते इस तरह, तो आप सिंपल क्या करेंगे, अपने शॉपिफाई स्टोर में आएंगे, ऐप्स, कस्टमाइज स्टोर, और यहाँ पर शॉप सिंक सर्च करेंगे तो आपको शॉप सिंक यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इसको क्लिक करें, ऐड ऐप सेंड कर सकते हैं। अच्छा, ये आ गया, इसको मैं इंस्टॉल ऐप किया मैंने, मेरी एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी। आपने कंटिन्यू करना है, इसको कनेक्ट करना है अपने शॉप अपने mailchimp स्टोर के साथ। कनेक्ट, अपना जो कनेक्ट का बटन दबाएंगे, जो भी आपका mailchimp अकाउंट होगा उससे आप लॉगिन करेंगे एंड आपका ये स्टोर कनेक्ट हो जाएगा आपके। अब देखें यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा है कि आपने किस ऑडियंस में सेव करना है। अगर आप देखें फॉर एग्जांपल मेरी ऑडियंस लिस्ट ये एक ही बनी हुई है वहाँ पे, इसको मैंने सेलेक्ट किया। आप देखें यहाँ पे टैग मैपर है, ठीक है, एंटर टैग। यहाँ पर आप डिफरेंट टैग्स की मदद से अपने स्टोर की आ, ये डिफरेंट टैग्स की मदद से अपने कस्टमर को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप टैग्स ऐड करेंगे और जो आपका वहाँ पर आ, लिस्ट में कस्टमर्स ऐड होंगे वो उन्हीं टैग्स के मुताबिक ऐड होंगे। बट ये ऑप्शनल है, फिलहाल इसको रहने दें। जब आप थोड़ा सा इसको गो थ्रू कर लेंगे, सीख लेंगे, फिर आप इसको कर सकते हैं। double opt in ये होता है, जब भी कोई कस्टमर सब्सक्राइब करता है आपके स्टोर पे, उसको पहले एक ईमेल जाएगी, अगर वो उसको कंफर्म करेगा then वो आपकी लिस्ट में ऐड होगा। जैसे आप लोगों ने देखा होगा, जब भी आप किसी न्यूज़ लेटर को सब्सक्राइब करते हैं तो पहले आपको एक ईमेल आती है, आप उस ईमेल को कंफर्म करते हो, then आप उस लिस्ट में ऐड होते हो। एक्टिवेशन लिंक नहीं, सकलैन हसन, वो अलग चीज़ है। मर्ज टैग, इसको भी रहने दें फिलहाल। सिंक ऑडियंस करें, कंटिन्यू ओवरव्यू। नहीं यार मोहम्मद अमाद मुर्तज़ा, इतनी सारी चीज़ें हम इसमें कवर नहीं करेंगे। शॉपिफाई तो चलें आप लोगों को वैसे ही मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को चीज़ें समझ आ जाएं, बट इतनी ज़्यादा डिटेल चीज़ें मैं और डिफरेंट टूल्स डिफरेंट चीज़ें हमारे लिए पॉसिबल नहीं होगा। अभी ये सिंकिंग हो रही है, इसकी थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें। जैसे सिंक होगा आपका ये स्टोर सिंक हो जाएगा आपके शॉपिफाई के साथ, और आपको आपकी ऑडियंस जो आपके यहाँ पर देखें zero products imported, zero customer और जीरो ऑर्डर्स। जो आपकी ऑर्डर हिस्ट्री है, आपकी कस्टमर हिस्ट्री है, आपकी प्रोडक्ट हिस्ट्री है, आपके शॉपिफाई में ऑटोमे आपके mailchimp में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी। अच्छा, mailchimp में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी। जो भी आपका नया कस्टमर आएगा, नया ऑर्डर आएगा, वो सारे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे।
अच्छा गाइस एक second, just give me a minute. अच्छा जी, ओके। देखें अगर आप यहाँ पर मैनेज में आएंगे, सॉरी इंटीग्रेशंस में आएंगे, ताकि आप यहाँ पर आएंगे इंटीग्रेशंस में, ecommerce शॉप सिंक, देखें शॉप सिंक बटन ग्रीन हुआ हुआ है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये मेरी शॉप यहाँ पर इंटीग्रेट हुई है। यहाँ से आप अपने शॉप को ऑटोमेटिकली मैनेज कर सकते हैं, मैनेज your site. देखिए यहाँ से आप पॉपअप भी ऐड कर सकते हैं, embed a popup form on your website, grow your audience and sell more stuff. देखिए फॉर एग्जांपल मैं इसको कहता हूँ मैंने एक पॉपअप ऐड करना है, मैंने क्लिक किया ऐड पॉपअप, यहाँ पर मैं पॉपअप को डिज़ाइन करूँगा। जैसे मुझे फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक इमेज ऐड करना, लोगो ऐड करना है अपना, अपलोड, और यहाँ से हम ये ऐड कर देते हैं। ठीक है, मैंने ऐड किया। Subscribe to our newsletter, आपने टेक्स्ट चेंज करना है, आपको ईमेल चाहिए, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको कोई और फील्ड भी चाहिए तो आप यहाँ से फील्ड वगैरह भी ऐड कर सकते हैं लेआउट चेंज करके, ठीक है। उसके अलावा लेआउट आपने चेंज करना है, लेआउट चेंज कर लें। आ, उसके अलावा आप इसकी सेटिंग कर लें, ठीक है। आपको कोई और फील्ड आपने ऐड करनी है, जैसे आपको फर्स्ट नेम चाहिए, आपने फर्स्ट नेम ऐड करना है, इसको आपने ऊपर लेके जाना है, ऊपर ले जाएं। आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर भी चाहिए यूज़र का, फ़ोन नंबर ऐड किया मैंने, ठीक है। बटन है, बटन को आपने कलर चेंज करना है, कोई और कलर कर दें, सारी आप इसमें चीज़ें चेंज कर सकते हैं। सेंटर अलाइन करना, सेंटर अलाइन कर दें। डिस्क्लेमर आप ऐड कर दें यहाँ पे कि your email will be only used, will only made with MailChimp। ये रिमूव नहीं होगा, वो इसलिए रिमूव नहीं होगा कि आप mailchimp का फ्री वर्जन यूज़ कर रहे हैं। अगर आप प्रीमियम वर्जन यूज़ करेंगे फिर ये रिमूव हो जाएगा। लेआउट चेंज करना चाहें आप लोग इसके लेआउट चेंज कर सकते हैं, ठीक है, जैसी मर्जी लेआउट कर लें। इसको सेव करें। आपने वेबसाइट पे शो करवाना है, ओके ठीक है, शो करवाना है, डन, सेव। ये ऑप्शन दोबारा समझा दूं, चले मैं एक बार फिर आपको रिपीट कर देता हूँ। देखिए इंटीग्रेशंस में आना है आपने, इंटीग्रेशंस, यहाँ पर आपने ecommerce शॉप सिंक, इस पर क्लिक करेंगे, मैनेज, अपनी साइट को मैनेज करेंगे आप। ये देखें पॉपअप, पॉपअप करेंगे। यहाँ पर अभी आ, आ, आपको एडिट का बटन नज़र आ रहा है, बट जब आप इसको आपने नहीं ऐड किया होगा तो आपके पास बटन आ रहा होगा ऐड का, ठीक है। Your your popup will display on Sakura socks. मैं इसको एडिट करता हूँ, आप इसको यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे इसमें वेबसाइट पे आया तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि आपने इमीडिएटली शो करवाना है या आफ्टर फाइव सेकंड शो करवाना है। चलिए हम पाँच सेकंड करते हैं, इसको सेव एंड पब्लिश करते हैं। अब देखना आप लोग, मैं आप लोगों को इसका एक और सेक्शन समझाता हूँ, ठहरे ज़रा एक मिनट। कॉपी इनकॉग्निटो मोड में चेक करेंगे। जब भी आपने इस तरह की चीज़ चेक करनी हो तो हमेशा इनकॉग्निटो मोड में ही चेक करना है आपने। शेयर, कंट्रोल we, ये मैंने ऐड किया और पासवर्ड नहीं है, मैं स्टोर पर आ गया। ये क्यों नहीं शो हुआ? आया था पॉपअप, मुझे नहीं आइडिया हुआ, शायद आया होगा, मैंने इसको शायद क्लोज कर दिया। तो यहाँ दोबारा ओपन करते हैं हम, दोबारा ओपन करते हैं हम, दोबारा ओपन कर लेते हैं, मैंने नोटिस नहीं किया यार। ये रहा, ठीक है। यहाँ पर आप फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ मैंने ईमेल आईडी से इसको करना है, मैं कहता हूँ यहाँ मैंने एक ईमेल आईडी एंटर करना है, मैं कहता हूँ कौन सा ईमेल आईडी करता हूँ मैं, चलें V M at Outlook dot com मैंने ऐड किया, सब्सक्राइब, ठीक है, thanks for subscriber आ गया। अब इसको मैं चेक करता हूँ कि ये मेरे डेटाबेस जो मैंने बनाई हुई है शॉपिफाई mailchimp में, वहाँ पे ऐड हुआ भी या नहीं हुआ, वो देख लेते हैं हम लोग। mailchimp में आया ऑडियंस, ये देखें नाइन हो गए, और ये देखें ये यूज़र ऐड हो गया यहाँ पर, क्योंकि मैंने टैग्स अभी इसके साथ इंटीग्रेट नहीं किए हुए, इस वजह से टैग कस्टमर टैग नहीं हुआ, अदरवाइज कस्टमर टैग हो जाता। कभी मुझे मौका मिला तो आप लोगों को mailchimp में बहुत डिटेल में करवा दूंगा, क्योंकि mailchimp तो मुझे बहुत अच्छे से आता है और इसके एडवांस फीचर्स बहुत अच्छे से समझ है इसकी, क्योंकि मैंने काम किया इनके साथ कुछ कुछ चीज़ों पे। तो वो मैं आप लोगों को कभी मौका मिलेगा मुझे तो आप लोगों को मैं ज़रूर करवा दूंगा, बट it depends के टाइम हमें मिलता है या नहीं मिलता। सेम है, सेम बिल्कुल नहीं, फ्राइडे का लेक्चर नहीं रखेंगे। कैटेगराइज मरियम मैंने बस समझा दी है, कैटेगराइज इसलिए नहीं हुए क्योंकि मैंने टैग्स इंटीग्रेट नहीं किए हुए, टैग्स इंटीग्रेट किए होते तो फिर वो हो, हो जाता। न्यूज़ लेटर सेंड ऐसे ही होगा ताहिर, जब मैंने बताया जैसे आप लोगों को न्यूज़ लेटर सेंड करके भी सेंड करना, सेंड का बटन नहीं प्रेस किया, बट कैंपेन क्रिएट करके सिर्फ सेंड का बटन प्रेस करना था आपने और वो सेंड हो जाना था। नहीं, फ्राइडे वाले दिन हम नहीं करेंगे। कलेक्शन पेज को स्ट्रक्चर करना बताऊंगा आप लोगों को इंशाल्लाह, स्ट्रक्चर करना पड़ा। कल से हम अगेन अपने mailchimp पे वापस आएंगे। कल आप लोगों को मैंने प्रीमियम थीम करवाना है, कल हम प्रीमियम थीम पढ़ेंगे इंशाल्लाह।
प्रीमियम थीम के थ्रू कोई भी प्रीमियम थीम यूज़ करके आप लोगों को वेबसाइट का एक स्ट्रक्चर बनाना बता दूंगा आप लोगों को। एंड uh, उसके बाद फिर एक पेज फ्लाई रह जाएगा हमारा। पेज फ्लाई करके हम एक दो क्लासेस में शॉपिफाई की ड्रॉप शिपिंग और एक दो क्लासेस में आप लोगों को पी ओ डी स्टोर बना के शॉपिफाई दी एंड कर देंगे और फिर हम वर्डप्रेस पे मूव कर जाएंगे, जहाँ पे आप लोगों को वो कॉमर्स थोड़ा समझाऊंगा मैं। हमने चार हज़ार कस्टमर को सेंड करना हो तो एक दफ़ा में दो हज़ार को सेंड करके कर सकते हैं। सईदा अरोना आथर। डोमेन ऐड नहीं करेंगे, डोमेन ऐड करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? नॉर्मली जो mailchimp साइन अप किया जाता है वो आपके कस्टम डोमेन से ही किया जाता है। और वैसे डोमेन अगर आप इंटीग्रेट करने की बात करो, डोमेन इंटीग्रेट करेंगे, पेमेंट गेटवे भी करेंगे, ये सारी चीज़ें इसी में कवर हो जाएंगी, don't worry. Adeel इसलिए वो इसलिए नहीं है क्योंकि मैंने जो मेरा न्यूज़ लेटर का टेम्पलेट था उसमें मैंने वो रिक्वायर ही नहीं किया हुआ था। जो मैंने न्यूज़ अपना पॉपअप का जो स्ट्रक्चर था उसमें वो एडिट नहीं था, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, अगर वो होता तो ज़रूर आ जाता। ये जो आप लोगों को मैंने टिप दी है पॉपअप ऐड करने वाली, यही सेम चीज़ आप लोग अपने वर्डप्रेस वेबसाइट से भी कर सकते हैं। देखें ये वो चीज़ें होती हैं जो कि क्लाइंट्स के लिए एक एक्स्ट्रा पर्क होता है। जब आप एक्स्ट्रा पर्क क्लाइंट को बताते हो, दिखाते हो, कोई ट्रिक बता दे देते हो, कोई चीज़ एक्स्ट्रा ऐड कर देते हो, तो क्लाइंट खुश हो जाता है और आपकी वैल्यू में इजाफा होता है। और यही चीज़ें आपको दूसरों से अलग करती हैं। जब आप क्लाइंट को एक के साथ एक नई चीज़ ऐड करके दोगे ना कस्टमर मैनेजमेंट के लिए, तो कस्टमर कहेगा, आपका क्लाइंट कहेगा वाओ ये ये यही तो बंदा है, यही तो हीरा है जिसको मैं तलाश कर रहा था। अगर जो क्लाइंट जैसे कहेगा वैसे ही करके दे दोगे तो क्लाइंट कहेगा अच्छा ओके ठीक है, गुड वर्क डन। कोई एक्सीलेंट वाली बात नहीं आएगी क्या एक्सीलेंट वर्क डन। तो एक्सीलेंट वर्क वाली बात तब आएगी जब आप क्लाइंट के साथ कुछ चीज़ें, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें उसको ऐड करके दोगे। जैसे पॉपअप पॉपअप नॉर्मली लोग नहीं ऐड करते, वेबसाइट के साथ इंटीग्रेट नहीं करते, उसके लिए अलग किसी को हायर करते हैं। अगर आप पॉपअप ऐड कर दो क्लाइंट को फ्री में, क्लाइंट कहेगा वाओ ये तो यही तो हीरा है जो उसको तलाश कर रहा था मैं। हाँ जी ऐसे ही है। mailchimp क्लाइंट को साइन अप कर देंगे, उसको कहें देखें जी मैंने एक आपके लिए C R M type set कर दिया है, जो भी आपकी लीड आएगी वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर सेव होती रहेगी। सम टाइम्स कहते हैं ना, मोस्ट ऑफ the time नहीं कहते, तो सम टाइम एक्सेप्शन हर जगह पे होती हैं, सर फिरे लोग हर जगह पे होते हैं, तो उन एक्सेप्शंस की तरफ नहीं जाना, आपने वो देखना है जो कि एक वैल्यूएबल चीज़ है। लीड जनरेशन यही चीज़ और हर वेबसाइट, हाँ ऐसे ही है। अभी तो अभी तो आप लोगों को मैंने ट्रिगर नहीं समझाए। आ, कभी आप लोगों को मैं अगर जब वर्डप्रेस करेंगे तो अगर अगर मैंने आप लोगों को एलिमेंटर करवाया तो एलिमेंटर में आप लोगों को मैं ऐसे ऐसे ट्रिगर समझाऊंगा कि आप लोग उस ट्रिगर्स को यहाँ पे आप ट्रिगर सेट कर सकते हैं डिफरेंट, इसकी एप्लीकेशंस हैं कुछ। जैसे फॉर एग्जांपल एक एग्जिट एग्जिट ट्रिगर होता है, जैसे ही आप अपना एरो क्लोज के बटन की तरफ लेके जाएंगे कि आप वेबसाइट क्लोज करने लगे हैं या आप टैब क्लोज करने लगे हैं, तो वो आपको पॉपअप दिखा देगा कि यार आ, गेट फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट। वो एग्जिट ट्रिगर एग्जिट ट्रिगर्स होते हैं। कस्टमर के डिफरेंट मूड्स, डिफरेंट एक्शंस के मुताबिक आप ट्रिगर सेट कर सकते हो, इवन शॉपिफाई में भी डिफरेंट एप्लीकेशंस के थ्रू। लेकिन वो हमारा इतना ज़्यादा फोकस नहीं है, इसलिए हम उस चीज़ से फोकस नहीं करेंगे। बट वो ट्रिगर्स बहुत औसम होते हैं, वही वही तो ट्रिगर्स होते हैं, एग्जिट ट्रिगर्स होते हैं। इवन आप हर पेज के लिए अलग अलग ट्रिगर सेट कर सकते हो, पॉपअप सेट कर सकते हो कि यूज़र इस पेज पे जाए, इसको क्लोज करने लगे तो उसको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट दे दो, इस पेज पे जाए, इस पे क्लिक करे तो इसको इतना परसेंट डिस्काउंट दे दो। आपने हक अदा कर दिया है, एक सौ बाईस लोग हैं, लोग छोड़ के भाग चुके हैं। मैं मैं ज़रा जो हमारे लैब मैनेजर हैं सरफराज साहब, उनको कहूँगा सर आप ना अटेंडेंस अब अब जनरेट करें, अब इस टाइम के बेस पे अटेंडेंस लगाएं उनके, ताकि जो लोग छोड़ के भाग गए हैं उन उनकी अटेंडेंस एबसेंट मार्क हो। यही यही रिस्पेक्ट होती है। टीचर को ये नहीं चाहिए होता कि आप जब टीचर आए तो खड़े हो जाएं, टीचर आए गुजरे तो आप साइड पे खड़े हो जाएं, टीचर आए तो आप झुक के सलाम करें, ये चीज़ें नहीं चाहिए होती। टीचर की रिस्पेक्ट करने का तरीका यही होता है, टीचर असाइनमेंट दे, आप लोग काम का बस असाइनमेंट कर लें, कोई काम दे कोई काम कर लें, क्लास को प्रॉपरली फोकस होकर लें। लीड जनरेशन टॉप लाजमी कराइएगा बहुत अच्छा। ओके, शॉपिफाई में ट्रिगर ऐप है, हाँ जी शॉपिफाई में ट्रिगर की ऐप्स हैं। I travel twenty one kilometre and thirty minute. अच्छा ओके, अली आतिफ वेरी गुड, ठीक है जी। आ, मैंने जो थीम यूज़ की है उसमें वीडियो में ताहिर अजीज़, अच्छा ओके, लेक्स इंपॉर्टेंस था अटेंड, ओके नहीं बता दें ट्रिगर ऐप्स का। आप यहाँ पे स्टोर में जाएंगे, चलें आप वो भी तो बता देता हूँ आप लोगों को। यहाँ पर पॉपअप लिखेंगे आप, तो यहाँ पर जितने पॉपअप्स आएंगे ना उसमें मैक्सिमम में जैसे प्राइवे है, प्राइवे में पॉपअप्स में ट्रिगर्स अवेलेबल हैं, ठीक है, प्राइवे ये मैंने यूज़ किया हुआ है। इसके अलावा देखें ये एक और है एग्जिट इंटेंट पॉपअप्स, किसमें एग्जिट इंटेंट में जैसे ही वो एग्जिट का बटन प्रेस करने लगेगा तो उस उसका वो ट्रिगर जनरेट हो ट्रिगर हो जाएगा कि आप एग्जिट करने लगे हो, अच्छा भाई ना जाओ, अल्लाह का वास्ता ना जाओ, ये लो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट। हाँ ऐसा एक ऐसे ही सेल होता है, सेलिंग ऐसी ही होती है। यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर लेंगे आप लोग एक, ecommerce के लिए हमें चाहिए, तो उसको आप एक्सप्लोर कर लीजिएगा, आपको आइडिया हो जाएगा। नहीं आइडिया होगा तो मुझे बताना, फिर आप लोगों को मैं कुछ समझा दूंगा। आ, सर एक सजेशन है, क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है कोर्स में साथ साथ दो लाइव स्टोर क्रिएट कर लिए जाते, एक पाकिस्तानी ऑडियंस के लिए एक वर्ल्ड के लिए, उसके बाद रियल टाइम वर्क होता क्लास में कैसे और सक्सेसफुल बनाना है, प्रोडक्ट हंटिंग एटसेट्रा। वजाहत हुसैन बहुत अच्छी सजेशन है आपकी, बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप, बट मसला ये है कि क्लास में निन्यानवे परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना स्टोर नहीं बाय करना, उन्होंने वो सर्विसेज देनी है as a freelancer. निन्यानवे परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना स्टोर नहीं क्रिएट करना, एक या दो परसेंट लोग ऐसे होंगे जो शायद अपना स्टोर शुरू करें, और उनमें भी अभी तक हिम्मत नहीं हो रही कि वो twenty nine dollar search twenty nine dollar per month pay कर सकें। मेरी बड़ी ख्वाहिश है क्या दो स्टोर हम क्रिएट करें, बट फोर्टी एट फोर्टी या फिफ्टी डॉलर्स या सिक्सटी डॉलर्स पे करना की हिम्मत नहीं होती हम लोगों में नॉर्मली। इसलिए मसला सिर्फ ये है कि मैं अगर रियल टाइम करवाऊँ और आप लोगों को at the end of the day आप लोगों को सेल्स जनरेट करके दिखाऊं तो वो आप लोग करेंगे नहीं। इशू ये आ रहा है सिर्फ। अगर ऐसा इशू ना हो तो मैं, मेरी ख्वाहिश यही है कि मैं आप लोगों को मैं आप लोगों को ऐसा स्टोर इस तरह से क्रिएट करवाऊँ जिसमें आप लोग प्रोडक्ट ऐड करें, प्रोडक्ट परचेज करें, उसके बाद प्रोडक्ट सेल करें फेसबुक एड्स लगा के। At the end of the इस this course आप लोगों के पास एक या दो सेल्स जनरेट हुई हो। अभी मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि आप लोगों को मैं स्टोर स्टार्ट से ही क्रिएट करवा रहा हूँ, बिगनिंग से। जैसे मैंने आप लोगों से लैंडिंग पेज क्रिएट करवाया, उसके बाद उसके उसमें चैट फंक्शन इंटीग्रेट करवाया, आज आप लोगों को मैंने शॉपिफाई इंटीग्रेट करवा दिया। नेक्स्ट uh, आप लोगों को मैं प्रीमियम थीम पे काम करवाऊंगा एंड uh, तो सारा काम रियल टाइम पे हो रहा है। अगर आप ये स्टोर साथ साथ चलाते रहते हैं और इसको एक सीरियस होकर लेके चलते हैं तो at the end of the day आपके पास सेल्स ज़रूर आएंगे। मैं सारा काम ही रियल टाइम पे करवा रहा हूँ। अगर मैंने वो करवाना होता ना, एक एक ट्रेडिशनल वे से पढ़ाना होता तो मैं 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 क्या करता, मैं सिर्फ ये करता कि मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करवाने के बजाय या आप लोगों को असाइनमेंट्स देने के बजाय मैं सिर्फ क्या करता, यहाँ पे आपके सामने लाइव स्टोर बनाता रहता एंड अपने हाथ झाड़ के at the end of the day कहता ठीक है जी आपका कोर्स मुकम्मल हो गया, शॉपिफाई सीख गए हैं आप लोग। तो अगर मैं आप लोगों को ये करवा रहा हूँ तो इसका मतलब यही है कि मैं आप लोगों को चाह रहा हूँ कि आप लोग कोई अपने स्टोर पे काम करे, जिसने पी ओ डी पे काम करना है पी ओ डी पे करे, जिसने ड्रॉप शिपिंग करना है ड्रॉप शिपिंग करे, जिसने अपना स्टोर क्रिएट करना है अपना स्टोर क्रिएट करें। बट आप लोगों में से नाइन्टी नाइन परसेंट क्या हंड्रेड परसेंट लोग वर्ड प्रेस का इंतज़ार कर रहे हैं कि वर्ड प्रेस आएगा तो शायद हमारी ज़िंदगी बदल जाएगी और हम लोग फ्री में वेबसाइट्स बना के काम शुरू कर लेंगे। शॉपिफाई पर तो पे करना पड़ता है, अपना स्टोर क्रिएट कर लें, कर लें जी, क्यों नहीं करें। ये स्टोर से चेंज होगा, ऐसे ही बनेगा, बट उसके एप्लीकेशंस और होंगी। कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन वजाहत फिर भी हम कोशिश करते हैं कि किसी तरह और इसको मज़ीद प्रैक्टिकलिटी की तरफ ले जाते हैं। आ, मैंने कुछ अभी ग्रुप हैं, उनमें male female college course create करो। मैं ना आ, मैं एक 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 ना छोटा सा आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। मैं आज सुबह ही सर्च कर रहा था और उसका नाम, वो यूनिवर्सिटी है ज़ैबिस्ट इस्लामाबाद में, वहाँ पे ना उन्होंने एक एक ट्रेनर को बुलाया हुआ है और उसका नाम है शेख सजावल। ये है, बीस हज़ार रुपये का कोर्स करवा रहे हैं वो, बीस हज़ार रुपये का, ठीक है, बीस हज़ार रुपये का कोर्स करवा रहा है करवा रहे हैं ज़ैबिस्ट वाले डिजिटल मार्केटिंग का। और ये बंदा कह रहा है कि मेरा चार साल का एक्सपीरियंस है डिजिटल मार्केटिंग में, मैंने कंपनी बनाई है, सी ई ओ हूँ मैं, डिजिटल दस्तक कंपनी है मेरी। अब डिजिटल दस्तक में सर्च करता हूँ तो इसने लिखा हुआ कि we are opening an address, we are opening an office in Canada. अब वो कनाडा वाला ऑफिस कैसे है? कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ इन्होंने क्या किया हुआ है, आप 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 लोगों को लग रहा होगा कि finance dot Yahoo dot com पे उसने Finance dot Yahoo dot com पे उसने ये पोस्टिंग की है कि जी हम तो अपना कनाडा में ऑफिस ओपन कर रहे हैं। हालांकि फाइनेंस डॉट याहू पे पोस्ट करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। This is called, इसको कहते हैं, जस्ट एक मिनट मैं आपको एग्जैक्ट नाम बताता हूँ, पी एन एस वायर, इस तरह कोई नाम है। नहीं, फेक मार्केटिंग नहीं कहते इसको इसको एक सेकंड मैं आप लोगों को भी बताता हूँ, मैं इसका नाम एग्जैक्टली भूल गया, इसकी टर्म क्या है आप लोगों को भी दिखाता हूँ। प्रेस, इसको कहते हैं प्रेस रिलीजेस, ठीक है। दुनिया में बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो कि प्रेस रिलीजेस करती हैं। आप उनको दो तीन सौ डॉलर दो और वो प्रेस रिलीजेस करके ना आ, आपकी वो प्रेस रिलीज याहू फाइनेंस जो जो बड़ी बड़ी वेबसाइट उसमें पोस्ट कर देती हैं, उसमें कोई ऐसा खास इशू नहीं होता। तो ये आप अनाउंसमेंट्स करवा सकते हो। बट मज़े की बात आपको बताता हूँ मैं, मज़े की बात बताता हूँ। अल्टीमेट मार्केटिंग फंडामेंटल्स पंद्रह सौ रुपये का कोर्स, अल्टीमेट गूगल एड्स पैंतीस सौ रुपये का course, branding and design fundamentals पच्चीस सौ रुपये का कोर्स। कभी आप इसके कोर्स की क्वालिटी देखें ना तो हम लोग, इवन आप लोग इनसे बेहतर कोर्स बना सकते हैं। सिर्फ मसला क्या होता है कि हम अपने आप को ब्रांड नहीं बना के शो करवाते। हम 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 ऐसे छिछोरापन नहीं करते कि हम गूगल पे पोस्ट कर दें जी देखें जी अपने बारे में प्रेस रिलीज शो पोस्ट कर रहे हैं, अपनी कंपनी के बारे में, एक फेक सी कंपनी के बारे में प्रेस रिलीज शो कर रहे हैं। अब देखें इसने ब्रांडिंग एंड डिजाइनिंग फंडामेंटल्स नाम दिया हुआ है। अच्छा आगे छोटा सा आगे लिखा हुआ है डिज़ाइन ऑन कैनवा। भाई कैनवा तो हर वो बंदा सीख जाता है जिसको कुछ भी नहीं आता डिज़ाइनिंग का। और क्या है, एक दो तीन चार, चार क्लासेस हैं, पच्चीस सौ रुपये का कोर्स। अब जिस बंदे के कोर्स दो दो हज़ार रुपये के सेल हो रहे हैं उस बंदे की क्वालिटी का आपको अंदाज़ा खुद हो जाना चाहिए। ब्रांडिंग बैड नहीं है, ब्रांडिंग अच्छी है। मैं ये तो कह रहा हूँ ब्रांडिंग का ऐसे लोग ऐसे लोग जो होते हैं ब्रांडिंग का नाजायज़ फ़ायदा उठा जाते हैं, और जिनको फ़ायदा उठाना चाहिए ब्रांडिंग का वो नहीं उठा पाते। यस, ये देखें पैंतीस सौ रुपये का कोर्स, फेसबुक एड्स की मास्टर क्लास। अब इसकी इसकी क्वालिफिकेशन क्या है कि ना ये फेसबुक का कोई सर्टिफाइड है, ना फेसबुक का ब्लूप्रिंट सर्टिफाइड है कोई। और क्या कह रहा है, सारे कोर्स भाई तुम इस तरह करो पंद्रह हज़ार है, तुम सारे कोर्सेज मुझसे ले लो आठ हज़ार रुपये में। ये में ऐसा ही है बिल्कुल। तो चार साल का एक्सपीरियंस है, ना फेसबुक की कुछ है, ना फेसबुक का कोई। अच्छा फेसबुक ग्रुप देखते हैं इसका, फाइव नाइन्टी फोर मेंबर्स हैं सिर्फ इसके ग्रुप के। तो ये बीस हज़ार रुपये का कोर्स करवाने जा रहा है ज़ैबिस्ट में, जिसको जिसको अपने फेसबुक वाले ग्रुप वाले एक्सेप्ट नहीं करते तो उसको दुनिया एक्सेप्ट कर रही है जस्ट because कि थोड़ी सी ब्रांडिंग की हुई है इसने अपनी। हाँ ऐसे ये इधर से देख के वीडियो क्रिएट कर लेते हैं। और ई रोजगार की चलें तो वो तो एक अलग लेवल की, इससे इससे बेहतर वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाती हैं। ये मेंबर्स भी इसके अपने घर वाले ही हों शायद, इसका काम नहीं चलता, वो कोर्स बना के सेल करना शुरू कर देते हैं, ऐसा ही है। हाँ बल्क फॉलोअर यूज़ कर लें। चलें ठीक है guys, thank you so much. आपने बस स्नो बॉल की तरफ नहीं जाना आपने, क्योंकि वो फेक मार्केटिंग है, फेक ब्रांडिंग है, स्नो बॉल नहीं करनी है आपने। चलें ठीक है guys, thank you so much, see you guys इंशाल्लाह टुमारो। और कल हम प्रीमियम थीम करेंगे इंशाल्लाह।